हेलो प्यारे बच्चों, तो बेटा आज मैं आपके लिए लाया हूँ रे ऑप्टिक्स का थर्ड पार्ट। रे ऑप्टिक्स के पहले पार्ट में हमने डिस्कस किया था रिफ्लेक्शन, रे ऑप्टिक्स के दूसरे पार्ट में हमने डिस्कस किया था रिफ्रैक्शन और लेंस मेकर्स फार्मूला तक जितने भी क्वेश्चंस थे बेटा वो मैंने डिस्कस किए थे। और अब थर्ड पार्ट है बेटा जिसमें थिन लेंस फार्मूला आएगी और सिल्वरिंग ऑफ लेंस आएगी और Prism के बारे में डिस्कशन आएगा बेटा, ये हम डिस्कस करेंगे। ठीक है बेटा, सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलो बेटा आते हैं हम थिन लेंस फार्मूला की ओर। तो ठीक है बेटा, थोड़ा सेटअप मैंने चेंज किया है ताकि आपको यहाँ से बोर्ड जो है वो सारा के सारा जो है वो अच्छे से आपको क्लियरली दिखे। ठीक है बेटा, चलो थिन लेंस फार्मूला बेटा ये बराबर वैसी फार्मूला है। सर कैसी फार्मूला है? ये बराबर वैसी फार्मूला है जैसी फार्मूला मिरर फार्मूला होती है। हाँ, फार्मूला में डिफरेंस है लेकिन काम तो इसका वही है जो काम मिरर फार्मूला का है। आप बोलोगे सर क्या काम है इसका? आप देखो बेटा, यहां पे आप मान लो मैंने एक लेंस लिया, ठीक है, ये बेटा लेंस है, ये बेटा लेंस है, ठीक है बेटा, ये मैंने लेंस बनाया, ठीक है। यहां पे बेटा मैंने ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक, ये ऑब्जेक्ट बनाया, ऑब्जेक्ट आपने बनाया at distance of u, u distance पे आपने जो है वो ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक, यू डिस्टेंस पे आपने ऑब्जेक्ट बनाया। यहां से रेज ऑफ लाइट स्टार्ट होगी बेटा, इमेज कहीं पे भी बन सकती है, इमेज कहीं पे भी बन सकती है। आपको इमेज की जो पोजीशन, फॉर एग्जांपल यहां पे बेटा इमेज बन गई, यहां पे इमेज डिस्टेंस भी, और फोकल लेंथ ऑफ लेंस जो है बेटा वो एफ के बराबर है। तो इनके बीच में जो रिलेशन है वो है बेटा थिन लेंस फार्मूला से one by F equal to one by V minus one by U. इस फॉर्मूला का नाम क्या है? Thin lens formula. सो अगर मैं आपको बोलूंगा बेटा थिन लेंस फार्मूला है क्या, आप बोलोगे सर थिन लेंस फार्मूला है one by F equal to one by V minus, mirror formula क्या थी? One by F equal to one by V plus one by U, ये है one by V minus one by U. ठीक है बेटा, इतना क्लियर है? मैग्निफिकेशन, अब बेटा मसला है इसी थिन लेंस फार्मूला हम में हम देखेंगे मैग्निफिकेशन, मैग्निफिकेशन देखेंगे। मैग्निफिकेशन क्या होता है? मैग्निफिकेशन बेटा, मैग्निफिकेशन होता है ratio of size of image to the size of object, जैसा कि हमने ऑलरेडी देखा है, size of image to the size of object. अच्छा, ये मैग्निफिकेशन जो है बेटा ये आपको आएगी v by u। अच्छा, मिरर फार्मूला में, मिरर कर्व्ड मिरर्स में क्या आई magnification? Minus v by u, यहां पे आएगी v डिवाइडेड बाई u। ठीक है बेटा, अगर इसी को मॉडिफाई करेंगे एम आपको आएगा f divided by f plus u।
अच्छा, वहाँ पे क्या आई थी, F by F minus U, यहाँ पे है F divided by F plus U, और मैग्निफिकेशन और इमेज डिस्टेंस की फॉर्मूला है F minus V divided by F. ये फॉर्मूला मिरर्स में भी ये, ये चेंज नहीं हुई बेटा, ये फॉर्मूला सेम रही, ये चेंज हो गई, ये भी चेंज हो गई। ये आती थी माइनस we by you, दूसरी फॉर्मूला आती थी F by F minus U, लेकिन यहाँ पे है F by F plus U. तीसरी formula F minus V by F, वहाँ पे भी F minus V by F, यहाँ पे भी, ये कोई चेंज नहीं हुई, ठीक है। और आपको पता है बेटा एरियल मैग्निफिकेशन बराबर वैसा ही है बेटा, कोई चेंज नहीं है। एरियल मैग्निफिकेशन, अगर एरियल मैग्निफिकेशन है बेटा, एम एरिया की मैग्निफिकेशन वो है एम स्क्वायर, ठीक है बेटा। ये था बेटा एक चीज, Thin Lens formula का एक कॉन्सेप्ट। अब बेटा दूसरा कॉन्सेप्ट है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज। हाँ, combination of lenses in contact, combination of lenses या लेंसेज इन कंटैक्ट हम बोलेंगे, ठीक है। अब लेंसेज को हमने कंटैक्ट में रखा। अब देखो होगा क्या बेटा, यहां पे लेंस नंबर वन है, ठीक है, यहां पे लेंस नंबर टू है, और बहुत सारे लेंसेज कंटैक्ट में है, ठीक। एक लेंस नंबर वन जो है इसका फोकल लेंथ है F one, lens number two इसकी फोकल लेंथ एफ टू। जब हमने इनको कंबाइन किया, जब हमने इनको कंबाइन किया तो होता क्या है बेटा, लेंस नंबर वन जो इमेज फॉर्म करेगा, लेंस नंबर वन क्या करेगा, फॉर्म इमेज, वो इमेज एक्ट करेगी ऑब्जेक्ट फॉर सेकंड लेंस, वो सेकंड लेंस के लिए ऑब्जेक्ट बनेगी। और ये जो कंबाइंड लेंस अब बना, कॉम्बिनेशन से जो कंबाइंड, इसकी फोकल लेंथ हम कैपिटल एफ रखेंगे, ये है कंबाइंड फोकल लेंथ। तो रिलेशन क्या है बेटा, one by F, one by combined length equal to one by F one plus one by F two. ये है बेटा कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ। अगर तीसरा भी होगा बेटा plus one by F three करेंगे। और इनमें से बे-, बेसिक चीज आपको याद रखनी है, अगर कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस, इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव लेनी है, अगर कॉनकेव लेंथ है इसकी फोकल लेंथ आपको नेगेटिव लेनी है। अब बेटा अब लेंसेज फिर से कंबाइन, कॉम्बिनेशन में होंगे, ये लेंस नंबर वन है बेटा, ठीक है, लेकिन लेंस नंबर टू हमने कुछ डिस्टेंस पे रखा, और इसमें और इसमें क्या फर्क है, ये वाला केस जो है इसमें दोनों लेंसेज कंटैक्ट में है, कंटैक्ट में है, इ-, इसमें कंटैक्ट नहीं है बेटा, इसमें दोनों के बीच में कुछ डिस्टेंस है, हाँ दोनों के बीच में डिस्टेंस है डी। इसकी फोकल लेंथ बेटा एफ वन, इसकी फोकल लेंथ एफ टू, कॉम्बिनेशन की, कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ लिखेंगे one by F equal to one by F one plus one by F two, यही है minus D divided by F one F two. ये रहा बेटा आपका आंसर।
What is D? Distance between two lenses बेटा। इतना ठीक है, ये बे-, बे-, बेसिक बेसिक फॉर्मूलाज थी जो आपको याद रखनी है। चलो बेटा अब आते हैं क्वेश्चंस की ओर। चलो, at what distance from convex lens, convex lens, ये कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, कॉन्वेक्स लेंस से हम क्या डिस्टेंस हम रखेंगे? कॉन डिस्टेंस मींस यू, हाँ, objective lens u, object, objective distance u, u आपको बेटा निकालना है। फोकल लेंथ जो है 30 सेंटीमीटर है, वही से गिवन है, 30 सेंटीमीटर वही से गिवन है फोकल। अच्छा, क्या ये पॉजिटिव लिखोगे या नेगेटिव? पॉजिटिव, क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस है। Should be placed so that size of image, image का साइज जो है वो वन बाई टू है, इमेज का साइज जो है, size of image is one by two size of object. हाँ, अगर इसको हम डिवाइड में लेंगे बेटा आपको आई बाई ओ आएगा one by two, image by object हुआ मैग्निफिकेशन, सो मैग्निफिकेशन आपको आएगा वन बाई टू। जरा एफ यू और मैग्निफिकेशन की रिलेशन क्या है? मैग्निफिकेशन की रिलेशन है F divided by F plus U, ये है बेटा रिलेशन। अच्छा, क्या है मैग्निफिकेशन? वन बाई टू, ठीक है। अच्छा, फोकल लेंथ क्या है बेटा? 30 डिवाइडेड बाई 30 प्लस यू, ठीक है बेटा। 15 आपको क्रॉस, क्रॉस मल्टीपल करोगे बेटा, क्रॉस मल्टीपल जब आप करोगे आपको आएगा 30 प्लस यू आपको 60 के बराबर आएगा। ये रहा 30, ये यहां से, ठीक। तो क्रॉस करो बेटा, यू आपको आएगा 60 माइनस 30, यू आपको आएगा 30 सेंटीमीटर। ये रहा बेटा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या है? 30 सेंटीमीटर। तो ये रहा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस 30 सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। In order to obtain real image of magnification 2, magnification जो है बेटा 2 है, मैग्निफिकेशन 2 है। क्या ये मैग्निफिकेशन प्लस टू है या माइनस टू? रियल इमेज आपको पता है रियल इमेज कब बनती है, ये ऑब्जेक्ट है बेटा, यहां से रियल इमेज जब उल्टी बनेगी तब हम बोलेंगे रियल इमेज। क्या मैग्निफिकेशन प्लस टू है या माइनस टू? मिरर फॉर्मूला में मैंने डिटेल में डिस्कस किया था, इट इज माइनस टू क्योंकि ये रियल इमेज है, सो प्लस टू नहीं माइनस टू, ठीक। ऑफ अ कन्वर्जिंग लेंथ, अच्छा converging lens means convex lens, focal length जो है वो है 20 सेंटीमीटर बेटा, प्लस 20 है या माइनस 20? प्लस 20 क्योंकि कॉन्वेक्स है। Where should be object placed, object कहां हम रखेंगे, यानी कि यू ढूंढना है बेटा। फॉर्मूला क्या है? M equal to F divided by F plus U. हाँ यही तो फॉर्मूला है। मैग्निफिकेशन है माइनस टू, आपको आएगा 20 डिवाइडेड बाई 20 प्लस यू, क्रॉस करो minus forty minus two U equal to 20।
ठीक है बेटा, इसको क्रॉस करो, minus forty minus twenty equal to two U, cross मैंने किया, आपको आएगा सिक्सटी माइनस सिक्सटी, आपको आएगा टू you के बराबर, यू आपको आएगा minus thirty centimetre. So object distance कितनी है, माइनस थर्टी। ठीक है, चलो बेटा next question, next question, convex lens produces real image. Image जो है बेटा, इमेज जो है वो रियल है, रियल है यानी कि मैग्निफिकेशन नेगेटिव है, and M times, M times है, मैग्निफि इमेज जो है वो एम टाइम्स है, यानी कि मैग्निफिकेशन जो है बेटा वो एम है। सो मैग्निफिकेशन जो है, मैग्निफिकेशन जो है वो एम है, क्या प्लस एम है या minus M? Real image, real image means it is minus M. ये हुआ बेटा रियल इमेज, रियल है ना, नेगेटिव लेना है। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस you आपको निकालनी है। क्या फॉर्मूला है बेटा मैग्निफिकेशन की? फॉर्मूला है F divided by F plus U. अच्छा, मैग्निफिकेशन किसके बराबर? Minus M equal to, convex lens है, फोकल लेंथ एफ आएगी, एफ प्लस you. Cross करो बेटा, minus M F by minus M U equal to F. ठीक है बेटा, यू निकालना है, ट्रांसफर करो बेटा, minus M U, minus M U, ये मैंने यहीं पे रखा, इसको ट्रांसफर किया, आपको आएगा एफ प्लस एम एफ। ठीक है, minus M U, F common आया, वन प्लस एम। ठीक है बेटा, जरा माइनस यू किसके बराबर आया, एफ, फिर ब्रैकेट में one plus M divided by M. जो ऑब्जेक्टिव डिस्टेंस माइनस यू होती है वो किसके बराबर आई, एफ, फिर ब्रैकेट में one plus M by M. ये रहा बेटा आपका option number A. An object, an object of height 1.5 centimetre, object की हाइट कितनी है, 1.5 centimetre, on the axis of convex lens की एक्सीज पे है और कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ है 25 सेंटीमीटर, ऑब्वियसली प्लस आएगी क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस है। रियल इमेज इज फॉर्म्ड, अच्छा यहां से इमेज बॉय और रियल इमेज है बेटा, रियल इमेज है, उल्टी बनेगी, और कहां पे रियल इमेज बन गई, 75 सेंटीमीटर पे रियल इमेज बन गई। हाँ, आपको साइज ऑफ इमेज, इमेज का साइज निकालना है। अरे इमेज का साइज क्या कैसे आएगा, पहले मैग्निफिकेशन, 75 सेंटीमीटर पे इमेज बन गई, इमेज डिस्टेंस कैसे रिप्रेजेंट करते हो, वी से या यू से? वी से। वी राइट साइड से बन गया बेटा, यहां से बन गया वी, यहां से बन गया, क्या प्लस आएगा या माइनस आएगा? प्लस। सो वी आपको 75 सेंटीमीटर आएगा, फोकल लेंथ 25 सेंटीमीटर आएगा। मैग्निफिकेशन निकालो बेटा, जरा कैसे निकालोगे, मैग्निफिकेशन होता है F minus V by F. Magnification निकालना है, एफ है बेटा 25 माइनस 75 डिवाइडेड बाई 25।
सो आपको आएगा minus fifty divided by twenty five, आपको आएगा माइनस टू। सो मैग्निफिकेशन आपको आया माइनस टू के बराबर बेटा, माइनस ही निकलना चाहिए क्योंकि रियल इमेज है। अब मैग्निफिकेशन होता है size of image to the size of object. Magnification है minus two, what is size of image वो आपको निकालना है, what is size of object 1.5 है बेटा, प्लस या माइनस प्लस, सो आप लिखोगे 1.5, ठीक है। इसको क्रॉस इमेज साइज आपको आएगा माइनस थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। So minus three is the answer. हाँ, इमेज साइज जो आएगा माइनस थ्री सेंटीमीटर। ये बहुत आसान क्वेश्चन है बेटा, बहुत आसान क्वेश्चन, ये बहुत आसान क्वेश्चन है बेटा। टू थिन लेंसेज, एक लेंस की फोकल लेंथ है प्लस सिक्सटी सेंटीमीटर यानी कि कॉन्वेक्स लेंस, दूसरे लेंस की फोकल लेंथ है F two minus twenty centimetre है ना बेटा। ये कंटेक्ट में हमने रखा, एक कॉन्वेक्स लेंस दूसरा concave lens, combined focal length आपको निकालनी है one by F equal to one by F one plus one by F two, ठीक है। सो वन बाई एफ आपको आएगा one by sixty plus one by minus twenty, यही तो है कंबाइंड। तो सिंपल, अभी तो मैंने दिखाई फॉर्मूला। वन बाई एफ आपको आएगा बेटा one by sixty minus one by twenty, one by F आपको आएगा twenty minus sixty divided by sixty into twenty, cross multiplication और सिंपल कैलकुलेशन है बेटा। सो वन बाई एफ कितना आएगा बेटा आपको, आपको आएगा ऊपर आएगा माइनस फोर्टी, नीचे आएगा सिक्सटी इंटू ट्वेंटी, ट्वेंटी को टू से, टू को थर्टी से, ठीक है। So combined focal length is minus thirty centimetre, so minus thirty is the combined focal length, ठीक है। तो बेटा ये रहा आपकी स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है बेटा। चलो क्या क्वेश्चन है, आ, टू थिन कॉन्वेक्स लेंसेज, दो थिन कॉन्वेक्स लेंसेज है बेटा। क्या क्या है convex lens of focal length, क्या क्या है फोकल लेंथ, एक कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, इसकी फोकल लेंथ जो है 20 सेंटीमीटर है और दूसरे की फोकल लेंथ जो है 25 सेंटीमीटर है, ठीक है। दोनों कॉन्वेक्स लेंसेज है, यानी कि दोनों की फोकल लेंथ जो है पॉजिटिव लेंगे हम, ठीक है बेटा। The effective power of combination, effective power निकालना है, effective reciprocal of focal length he power कहलाता है। जरा वन बाई एफ की किसके बराबर होता है बेटा, one by F one plus one by F two, यही तो है।
आप बोलोगे सर बिल्कुल वन बाई एफ जरा किसके बराबर आया, वन बाई एफ वन है ट्वेंटी के बराबर, वन बाई एफ टू है ट्वेंटी फाइव के बराबर, यही तो है सर बिल्कुल। वन बाई एफ आएगा twenty five plus twenty divided by twenty into twenty five, calculation है, अच्छे से समझ रहे हो। सो वन बाई एफ जो है बेटा आपको आएगा, ऊपर आएगा ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी कितना हुआ फोर्टी फाइव, ठीक है, नीचे आएगा ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फाइव, ठीक है बेटा, इतना क्लियर है। जो यहां पे मैं कैलकुलेशंस करूंगा, अच्छा फाइव नाइन फोर्टी फाइव, फाइव फाइव हुआ ट्वेंटी फाइव, ठीक है। सो वन बाई एफ आपको किसके बराबर आया, nine divided by twenty into five, ठीक है। वन बाई एफ ही पावर कहलाता है। सो पावर जो है बेटा आपको आया ninety divided by twenty into five, ये आपका पावर आया, लेकिन ये सेंटीमीटर्स में था गिवन बेटा, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, हाँ हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि मीटर में कन्वर्ट हो। तो ये इसके साथ गया, पावर आपको जो है नाइन डायोप्टर्स के बराबर आएगा, नाइन डी के बराबर। सो ये है बेटा नाइन डायोप्टर्स, इतना ठीक है, ठीक है बेटा। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, ठीक है, क्या है कॉन्वेक्स लेंस, क्या है focal length of convex lens. Convex lens की जो फोकल लेंथ है वही से गिवन है बेटा, फोकल लेंथ जो है इसकी एफ वन एटी फोर सेंटीमीटर है। Is it contact with concave lens, एक कॉनकेव लेंस के साथ कंटेक्ट में है, उस कॉनकेव लेंस की फोकल लेंथ है ट्वेल्व सेंटीमीटर। क्या आएगा बेटा, एफ वन हम प्लस लिखेंगे और एफ टू जो है वो माइनस लिखना है, क्योंकि convex positive concave negative. Power of combination ऐसे ही ढूंढना है। सो वन बाई एफ किसके बराबर होता है, one by F one plus one by F two, यही तो है। वन बाई एफ जो है बेटा, वन बाई एफ आपको आएगा, वन बाई एफ वन है एटी फोर, ठीक है, plus one by F two है माइनस ट्वेल्व, क्योंकि ये कॉनकेव है, लेकिन ये सेंटीमीटर्स में है, मीटर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइडेड बाई हंड्रेड वो ऊपर जाएगा, आपको वन बाई एफ आएगा बेटा hundred by eighty four minus hundred divided by twelve, ठीक है। ये बेसिकली एटी फोर को डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो जाएगा, वो ऊपर जाएगा क्योंकि हमें डायोप्टर्स में निकालना है, ठीक है बेटा। वन बाई एफ ही क्या कहलाता है, पावर। सो पावर किसके बराबर आया आपको, hundred by eighty four minus hundred divided by twelve, ये है बेटा। अब आपको सॉल्व करना है, सॉल्व करके आपको आंसर निकालना है।
ठीक है, ठीक है बेटा। सो क्या आएगा बेटा, पावर 100 कॉमन आएगा, यहाँ पे आपको आएगा 12 माइनस 84 डिवाइडेड बाई 12 इंटू 84, यही तो है। हाँ, पावर आया क्या आपको बेटा 100, इसको मल्टीप्लाई हो जाएगा minus seventy two divided by 12 into 84। 12 को 6 के साथ जाएगा, 12 सिक्स हुआ 74, 6 1 6 दो सिक्स सिक्स, सो माइनस हंड्रेड बाई सिक्सटीन आया। सो फाइनल पावर जो है it is minus hundred by sixteen. ठीक है बेटा, तो आप कैलकुलेशन कर, कर सकते हो आप। यहाँ पे 14 है, 14 है, हाँ, सिक्स फोर ट्वेंटी फोर हुआ, ये 14 है बेटा, 14, 14 है। तो 250 के साथ टू सेवन टू पावर आपको आएगा माइनस फिफ्टी डिवाइडेड बाई सेवन। ठीक है, तो ये रहा आपका माइनस फिफ्टी बाई सेवन पावर। इतना क्लियर है बेटा, इतना क्लियर है? चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। चलो बेटा नेक्स्ट, टू लेंसेज बेटा, दो लेंसेज है, एक का पावर जो है, एक का पावर जो है पी वन प्लस ट्वेल्व है और दूसरे का पावर जो है पी टू माइनस टू है। ठीक है, तो फोकल लेंथ ऑफ कॉम्बिनेशन निकालना है आपको, फोकल लेंथ ऑफ कॉम्बिनेशन निकालना है। क्या फॉर्मूला है बेटा, वन बाई एफ किसके बराबर है, one by F one plus one by F two. One by F हुआ इफेक्टिव पावर होता है P one plus P two. अच्छा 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 ठीक, पहले इफेक्टिव पावर निकालेंगे, कितना है effective power, P one, P one है प्लस ट्वेल्व, पी टू है minus two, so effective power आपको टेन के बराबर आया। ठीक है, अच्छा पावर किसके बराबर होता है, वन बाई फोकल लेंथ आपको आएगा टेन के बराबर। ठीक है बेटा, अच्छा एफ कितना आएगा, वन बाई टेन, लेकिन यूनिट आएगा मीटर्स में। अगर आप आपको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो, सेंटीमीटर बन जाएगा टेन सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये रहा आपका टेन सेंटीमीटर। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, लेंस है बेटा ऑफ पावर प्लस टू, ये लेंस है, इसका पावर जो है that is plus two, is in contact with power, ये दूसरे लेंस के साथ पावर कंटेक्ट में है जिसका पावर जो है माइनस वन है। ठीक है, the combination will behave, combination को क्या हो जाएगा, जरा कॉम्बिनेशन का पावर निकालो, कॉम्बिनेशन का पावर आएगा P one plus P two, combination का power P one plus two, P one minus one, combination का पावर आएगा प्लस वन के बराबर, प्लस वन डायोप्टर्स। अच्छा पावर किसके बराबर होता है, वन बाई फोकल लेंथ आपको आएगा प्लस वन के बराबर। अच्छा फोकल लेंथ क्या आएगा बेटा, वन बाई वन, लेकिन मीटर्स में।
ठीक है। अच्छा, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए multiplied by 100, so focal length आपको आएगा 100 सेंटीमीटर। अच्छा, फोकल लेंथ पॉजिटिव आया या नेगेटिव? पॉजिटिव। पॉजिटिव मींस कौन सा लेंस? कन्वर्जिंग या कॉन्वेक्स लेंस? हाँ, convex lens. So combination will behave as convex lens, focal length 100 centimeter, so converging length of focal length 100 centimeter। ये रहा आपका तीसरा ऑप्शन। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, a convex lens of focal length 40 centimetre. Convex lens है बेटा, कौन सा लेंस है? कॉन्वेक्स लेंस है, ये है कॉन्वेक्स लेंस, इसका फोकल लेंथ जो है 40 सेंटीमीटर है। कंटेक्ट विद कॉन्केव लेंस, एक कॉन्केव लेंस के साथ जिसकी फोकल लेंथ जो है 25 सेंटीमीटर है, लेकिन आप इसको प्लस लिखोगे, इसको माइनस। पावर ऑफ कॉम्बिनेशन निकालना है। वन बाई फोकल लेंथ किसके बराबर होता है? One by F one plus one by F two. One by F equal to one by forty plus one by minus twenty five. ठीक है बेटा, one by forty minus one by twenty five. चलो बेटा ठीक है, चलो मीटर्स में कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि आपको पावर निकालना है, one by focal length power होता है बेटा, आपको आएगा hundred by forty minus hundred by twenty five, यही तो है। ये कितना हुआ बेटा पावर आपको आया, ये हुआ two point five, two point five minus four, so power आपको आएगा माइनस टू के बराबर, plus two point five minus one point five के बराबर। ये रहा आपका power minus one point five dioptres, ये माइनस वन पॉइंट फाइव डायोप्टर्स। चलो बेटा next question, two lenses are placed in contact with each other. दो लेंस जो है बेटा आपस में कंटेक्ट में है, and the focal length of combination, combination की फोकल लेंथ जो है 80 सेंटीमीटर है, कॉम्बिनेशन की focal length. One of the focal length of एक लेंस जो है 20 सेंटीमीटर है, आपको पावर ऑफ दूसरा लेंस निकालना है। पहले फोकल लेंथ ऑफ दूसरा लेंस निकालो, क्या फॉर्मूला आएगी? One by F equal to one by F one plus one by F two, यही तो है। वन बाई एफ कितना है बेटा 80 equal to one by F one कितना है 20 प्लस वन बाई एफ टू, यही तो है। इसको यहां जाएगा बेटा, आपको आएगा one by eighty minus one by twenty equal to one by F two, यही तो है। हाँ सर आप बोलोगे यही तो है। क्रॉस में जाएगा 20 minus eighty divided by 20 into eighty equal to one by F two.
Minus sixty divided by twenty into eighty, यही तो है। जीरो जीरो के साथ गया, टू थ्री के साथ गया, one by F two. So आपको एफ टू आएगा बेटा minus eighty divided by three. इतने सेंटीमीटर्स है, इतने सेंटीमीटर्स आपको फोकल लेंथ आई। कितनी centimetres? Minus eighty by three. अब आप पावर निकाल सकते हो। हाँ सर, पावर निकालेंगे। पावर किसके बराबर होता है? One by focal length. Power आपको आएगा वन। फोकल लेंथ कितनी है बेटा? Minus eighty divided by three. Centimetre को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए ऊपर मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड करेंगे बेटा, क्योंकि डिवाइड में हो जाएगा फिर ऊपर जाएगा। ठीक, पावर आपको आएगा three hundred minus three hundred divided by eighty. Zero zero के साथ गया, minus thirty divided by eight, minus fifteen divided by four, ठीक है, two seven point five by two, three point seven five. So power कितना आया आपको? Minus three point seven five, minus three point seven five. ठीक है बेटा, minus three point seven five ये दूसरे का पावर है। बिल्कुल बिल्कुल इजी फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस है, ये कोई मसला नहीं है। ठीक है बेटा, चलो बेटा ये जेई क्वेश्चन है, जेई मेन का क्वेश्चन है बेटा, जरा नजर मारो इसको। अब बाई कॉन्वेक्स लेंस है, डबल कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या है रेडियस ऑफ कर्वेचर? इस लेंस की जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो 20 सेंटीमीटर है। लेंस है बाई कॉन्वेक्स लेंस, ये है बेटा डबल कॉन्वेक्स लेंस, इसकी radius of curvature. Which are the following describes best image? कौन सी इमेज है? अच्छा अच्छा, कौन सी इमेज है? हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट की हाइट है 2 सेंटीमीटर, और कहां पे हमने रखा? 30 सेंटीमीटर पे। लेंस से कितना दूर? 30 सेंटीमीटर पे। सो you आपको आएगा माइनस थर्टी सेंटीमीटर के बराबर साइन कन्वेंशन के हिसाब से। आपको इमेज की पोजीशन देखनी है और उसकी उसका साइज देखना है। अरे पहले ही सारा आप मिरर फार्मूला, लेंस फार्मूला तब यूज करोगे जब आपको फोकल लेंथ पता होगी। सो पहले ही आपको क्या निकालनी है बेटा? फोकल लेंथ निकालनी है। ठीक है, पहले फोकल लेंथ पता होनी चाहिए, फोकल लेंथ पता होनी चाहिए, फिर आप एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। फिर आप बोलोगे ऑब्जेक्ट है, अपराइट है, क्या है, या है, टैम है, वो आप बाद में देखोगे। चलो बेटा स्टेप नंबर 1 में हम निकालेंगे फोकल लेंथ। अच्छा, bi convex lens, double convex lens की फोकल लेंथ की फॉर्मूला क्या है? लेंस मेकर फॉर्मूला से R divided by 2 times mu minus 1। ये होती है बेटा डबल कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ। मैंने आपको ये, अ, लेंस मेकर फॉर्मूला में दिखाई। फोकल लेंथ पहले ही रेडियस कितना है रेडियस बेटा 20 डिवाइडेड बाई 2 म्यू होता है गिलास का, गिलास का बना है 1.5 माइनस 1, ठीक है बेटा। सो फोकल लेंथ आपको आएगा 20 बाई 2 इंटू 0.5, ठीक है बेटा। 20 को 10, 0.5 फोकल लेंथ आपको आएगा 20 सेंटीमीटर। सो फोकल लेंथ आपको 20 सेंटीमीटर आया। चलो बेटा अब मसला है, अब आप मसला बोलो, इमेज जो है बेटा, इमेज की मैग्निफिकेशन निकालो। What is magnification of image? F divided by F minus U, यही है। एफ प्लस यू होती है लेंसेज में, मिरर में एफ माइनस यू होती है। चलो बेटा मैग्निफिकेशन क्या आएगी? What is F? Focal length positive 20 divided by 20 plus, जरा यू कितना है बेटा, यू है माइनस थर्टी, ठीक है। एम आपको आएगा 20 divided by minus ten, so magnification आपको आएगा माइनस टू के बराबर। सो माइनस मतलब क्या हुआ बेटा, रियल इन्वर्टेड, ठीक है बेटा। 2 क्या हुआ, magnified, real inverted and magnified. अब हम हाइट निकालेंगे। मैग्निफिकेशन क्या होता है बेटा, height of image to the height of object. Magnification है माइनस टू, ये आएगा हाइट ऑफ इमेज, और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है 2, so height of image is minus four centimetre. चलो रियल इन्वर्टेड मैग्नीफाइड और 4 सेंटीमीटर, ठीक है। देखो बेटा ये है तीसरा ऑप्शन, रियल इन्वर्टेड और हाइट है 4 सेंटीमीटर, माइनस मीनस रियल है, ये है बेटा, ये है तीसरा ऑप्शन, ठीक है। तो पहले क्या निकाली थी इसमें, मैग्निफिकेशन। ये क्वेश्चन बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आप अच्छे से कर सकते हो। इस पैटर्न पे मैंने बहुत सारे क्वेश्चन दिखाए। कॉन्वेक्स लेंस है बेटा और कॉनकेव लेंस है, ठीक है बेटा, आपस में कॉम्बिनेशन में है और दोनों की फोकल लेंथ 25 है, इसकी भी 25, इसकी भी 25। ऑब्वियसली ये प्लस होगा, ये माइनस होगा, पावर निकालना है। सो वन बाई एफ कितना आएगा, one by F one plus one by F two. One by F आपको आएगा one by plus twenty five plus one by minus twenty five. So one by F आपको जीरो के बराबर आएगा, वन बाई एफ आया वन बाई जीरो के बराबर। वन बाई एफ क्या होता है बेटा, पावर जो है वो जीरो आएगा, ठीक है। सेम क्वेश्चन बेटा, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ 80 एंड कॉनकेव की 50, ऑब्वियसली ये प्लस ये माइनस, पावर ऑफ कॉम्बिनेशन ये आप कर सकते हो। अभी मैंने इतने क्वेश्चन इस भी पैटर्न पे दिखाए। सिमिलरली बेटा एक क्वेश्चन है, टू लेंसेज, एक का पावर है माइनस फिफ्टीन डायोप्टर्स, दूसरे का पावर है plus five dioptres, focal length of combination. बेटा वन बाई एफ किसके बराबर होता है, one by F one plus one by F two, ठीक है। अच्छा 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 ठीक। सो वन बाई एफ, एफ जो है वन बाई एफ यही तो पावर होता है resulting power. Resulting power one by F one हुआ power number one minus fifteen plus one by F two हुआ power number two plus five. So resulting power आपको आएगा बेटा माइनस टेन के बराबर। अच्छा, रिजल्टिंग पावर किसके बराबर? वन बाई फोकल लेंथ आपको आएगा माइनस टेन के बराबर। सो फोकल लेंथ कितना आएगा? माइनस वन बाई टेन, लेकिन ये मीटर्स में आएगा क्योंकि पावर डायोप्टर्स में है। अब सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए पावर को माइनस वन बाई टेन जो था इसको मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड करोगे, जीरो जीरो के साथ हुआ, फोकल लेंथ आपको माइनस टेन सेंटीमीटर आया। ये रहा आपका माइनस टेन सेंटीमीटर। चलो बेटा नेक्स्ट। अब ये बेटा ठीक है, a thin glass of refractive index 1.5 has power minus five diopter in air. Minus five means ये है कॉन्केव लेंस, ये बेटा कॉन्केव लेंस है जिसका पावर जो है वो है माइनस फाइव डायोप्टर एयर में, और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.5। अच्छा, it is optical power in liquid. अब इसी लेंस को हमने एक लिक्विड में इमर्स किया, किसमें इमर्स किया? लिक्विड में, कुरकुर कुरु लिक्विड में इमर्स किया। जब आपने इसको लिक्विड में इमर्स किया और इस लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है 1.6, क्या पावर यही रहेगा माइनस फाइव? नो, ये चेंज होगा, आपको नया पावर ढूंढना है। चलो बेटा कैसे करोगे? लेंस मेकर फॉर्मूला से। क्या होती है lens maker formula? One by focal length होता है म्यू माइनस वन, फिर ब्रैकेट में one by R one minus one by R two. ये चलो बेटा इक्वेशन नंबर वन बोलो पहले। वन बाई फोकल लेंथ ही पावर होता है, सो पावर आपको आएगा mu minus one, one by R one minus one by R two. ठीक है बेटा, पहला पावर कितना है? पहला पावर माइनस पांच है ना, माइनस पांच किसके बराबर आएगा? Mu minus one. What is mu? Refractive index of glass. क्या है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास? और बाहर एयर है, glass with respect to air वो तो 1.5 ही आएगा, 1.5 माइनस वन। ठीक है बेटा, फिर ये one by R one minus one by R two. चलो अब दूसरी कंडीशन है बेटा, अब दूसरी, ओए होए, अब दूसरी कंडीशन है, यही पावर जो है, पावर जो हमें निकालना है, फिर से आएगा म्यू माइनस वन, फिर ब्रैकेट में one by R one minus one by R two. What is mu? ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास फिर से है, लेकिन विद रेस्पेक्ट टू लिक्विड, क्योंकि आपको लिक्विड में ढूंढना है, लिक्विड में ढूंढना है, so with respect to liquid आएगा। तो दूसरी इक्वेशन आएगी, जो पावर आपको निकालना है ये refractive index of glass with respect to liquid आएगा। पहले केस में क्या था? Glass with respect to air, अब क्या है? Glass with respect to liquid.
माइनस वन, ब्रैकेट में यही one by R one minus one by R two, यही पावर आपको आएगा। Glass with respect to liquid हुआ 1.5 ग्लास, लिक्विड का 1.7 mu g by mu L, glass with respect to liquid minus one, फिर ब्रैकेट में यही one by R one minus one by R two. चलो बेटा ये रही एक इक्वेशन, ये रही दूसरी इक्वेशन, इन दोनों को आप डिवाइड करो बेटा, आप देखो one by R one minus one by R two, one by R one minus one by R two cancel हो जाएगा, आपको आएगा minus five divided by P, ये रहा माइनस फाइव, ये हुआ बेटा पी, ठीक है। और यहां आएगा 1.5 माइनस वन, नीचे आएगा 1.5 बाई 1.6 माइनस वन, ठीक है, minus five divided by P आपको आएगा ऊपर 0.5 आएगा, नीचे आएगा बेटा आ, one point five minus one point six divided by one point six, minus five divided by P, zero point five into one point six, नीचे आएगा minus zero point one, minus zero point one आएगा क्योंकि बाकी कैंसिल हुआ, ठीक है बेटा, इतना तो ठीक है। चलो ये माइनस इसके साथ मल्टीपल हो जाएगा, आपको 0.5 डिवाइडेड बाई पी आपको आएगा, ये आएगा बेटा आपको 1.6 इंटू 0.5 हुआ 0.8, सो पावर कितना आएगा 0.5 डिवाइडेड बाई 0.8, सो पावर आपको आएगा 5 डिवाइडेड बाई 8। को तो ये बेटा तो क्या आएगा 5 डिवाइडेड बाई 8, वो होता है 0.625। सो ये पावर है, लेकिन ऑप्शंस में ऐसा कुछ नहीं था, तो इसमें ऑप्शंस में ही कुछ प्रॉब्लम है, तो इसमें पावर आएगा 0.625, ठीक है। ऑप्शंस गलत थे, उसमें 0.625 कोई ऑप्शन था ही नहीं। चलो बेटा लेंस, ये आप कर सकते हो बेटा, ये कर, ये अभी मैंने दिखाया। लेंस का पावर जो है वो है प्लस टू, दूसरे लेंस का पावर जो है माइनस वन है, कॉम्बिनेशन का देखना है आपको, ये आप कर सकते हो। अभी तो मैंने इतने सारे क्वेश्चंस दिखाए बेटा। अच्छा अच्छा, बराबर एग्जैक्ट ऐसा ही एक और क्वेश्चन है बेटा, कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ जो है 40 सेंटीमीटर है और कॉन्केव लेंथ की फोकल लेंथ जो है 25 सेंटीमीटर है। ऑब्वियसली ये प्लस आएगा, ये माइनस आएगा, आपको कॉम्बिनेशन का पावर देखना है, आराम से देख सकते हो। वन बाई एफ, हाँ कैसे करोगे, चलो मैं दिखाऊंगा। वन बाई एफ आएगा, one by F one plus one by F two, so one by F आपको आएगा one by forty plus one by minus twenty five, क्योंकि दूसरा जो है वो कॉनकेव है। वन बाई एफ आएगा बेटा, यही तो पावर होता है, लेकिन इसको डिवाइडेड बाई 100 करना है क्योंकि सेंटीमीटर इसको मीटर में, ये बनेगा 100 बाई 40 Minus hundred by twenty five, ठीक है। सो क्या आएगा बेटा, ये आएगा 2.5 माइनस फोर, आपको आएगा माइनस वन पॉइंट फाइव। ये रहा, अभी तो मैंने दिखाया है बराबर ऐसा ही क्वेश्चन ये भी है, एग्जैक्ट ऐसे ही क्वेश्चन मैंने आपको अभी तक दिखाए। चलो बेटा अब नेक्स्ट क्वेश्चन है। चलो बेटा नेक्स्ट है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। Two identical glass equiconvex lenses. देखो बेटा ये रहा एक इक्विकॉन्वेक्स लेंस, ये रहा दूसरा इक्विकॉन्वेक्स लेंस, हाँ डबल कॉन्वेक्स लेंसेज दोनों है, दोनों की फोकल लेंथ एफ, इसकी फोकल लेंथ बी एफ, इसकी फोकल लेंथ बी एफ, दोनों कंटेक्ट में है। इनके बीच में जो स्पेस थी बेटा, इनके बीच में क्या थी, स्पेस, इनके बीच में जो स्पेस थी उस स्पेस में हमने इंसर्ट किया लिक्विड, ये हमने लिक्विड किया इस स्पेस में जो इन दोनों के बीच में स्पेस थी, और उस लिक्विड का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो फोर बाई थ्री है। इस गिलास का कितना था, थ्री बाई टू था, गिलास का थ्री बाई टू और लिक्विड का कितना, फोर बाई थ्री। आपको कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ ढूंढनी है। कॉम्बिनेशन में कितने लेंसेज, लेकिन दो नहीं है बेटा, इस बारी तीन लेंसेज है, क्योंकि वाटर वाला भी एक्ट करेगा लेंस। देखो बेटा ये पहला वाला, ये दूसरा वाला, बीच वाला हम तीसरा वाला मानेंगे, ठीक है। पहला वाला आप देखो क्या आएगा बेटा, मैं यहां पे दिखाऊंगा। पहला वाला आपको आएगा डबल कॉन्वेक्स लेंस, ये रहा बेटा डबल कॉन्वेक्स लेंस, इसकी focal length F, very good very good. दूसरा वाला डबल कॉन्वेक्स लेंस, ये रहा बेटा दूसरा वाला भी डबल, इसकी फोकल लेंथ बी एच। और बीच वाला जो है बेटा वो कॉन्केव लेंस है, बीच वाला क्या है बेटा, कॉन्केव लेंस, ये रहा कॉन्केव लेंस। इसकी फोकल लेंथ कितनी है पहले ये आपको निकालनी है, फिर कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ निकालेंगे। पहले डबल कॉनकेव लेंस की फोकल लेंथ निकालेंगे। अच्छा कैसे निकालोगे आप बेटा, अच्छा लेंस मेकर फार्मूला से पहले आप इस डबल कॉनकेव की फोकल लेंथ निकालो, और इस कॉनकेव का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, फोर बाई थ्री, ठीक है फोर बाई थ्री। इस गिलास का कितना है, थ्री बाई टू। अच्छा गिलास के फॉर्मूला बोलो, अच्छा गिलास की फॉर्मूला क्या है, F equal to R divided by two times mu minus one. ये लेंस मेकर फार्मूला है बेटा, ये मैंने डबल कॉन्वेक्स लेंस को, चलो डबल कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ एफ है, आर तो आर है, divided by two times what is mu, आपने कॉन्वेक्स को लगाया, कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ एफ, कॉन्वेक्स का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू, आप बोल सकते हो three by two minus one. So focal length F आपको आएगा three divided by two times one point five minus one, यही तो आएगा डबल कॉन्वेक्स जो एफ गिवन है उसी को फॉर्मूला मैंने यूज की। सो एफ कितना आएगा, R by two into zero point five, zero point five into two वो हुआ आर, ये एफ आपको आर के बराबर आया, ठीक। अब लगाएंगे इस डबल कॉनकेव को Formula, lens maker formula. Formula है F equal to R divided by two times mu minus one, लेकिन डबल कॉनकेव को माइनस होती है। आप लोग ये फॉर्मूला कहां से लाई? लेंस मेकर फॉर्मूला चेक करो बेटा, यही फॉर्मूला तो है। सो F आपको आएगा, F आपको आएगा बेटा, R तो R है डिवाइडेड बाई टू, जरा म्यू कितना है, म्यू है बेटा गिला, ये इस, इस बारी वाटर है, लिक्विड है, लिक्विड का four by three minus one आएगा, ठीक है बेटा। तो क्या आएगा आपको, R divided minus तो माइनस ही है, ये तो पाई, two divided by four minus three, one by three आएगा, ये थ्री ऊपर जाएगा, आपको minus three R by two आएगा दूसरी फोकल लेंथ, एफ डैश हम इसका नाम रखेंगे, ठीक है, एफ डैश। अब दोनों को डिवाइड करो बेटा, दोनों को डिवाइड करो, जरा क्या आएगा आपको, F dash divided by F, very good, F dash divided by, जरा एफ डैश क्या है बेटा, minus three R by two, ठीक है। जरा ये एफ कितना है बेटा, आर, आर आर के साथ गया, सो एफ डैश आपको आएगा three minus three F divided by two, या आप बोल सकते हो माइनस वन पॉइंट फाइव फाइव। चलो बेटा ये एफ डैश है। अब बेटा देखो क्या हुआ, अब तीन लेंसेज है मेरे पास, lens number one focal length F, lens number two focal length F, और बीच में जो लेंस है आपने लेंस मेकर फॉर्मूला की मदद से इसकी भी फोकल लेंथ निकाली minus three F divided by two. अब आप कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ आराम से निकाल सकते हो। जरा कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ कैसे निकालोगे, one by F equal to one by F one plus one by F two plus one by F three. हाँ सर आप बोलेंगे बिल्कुल, वन बाई एफ वन तो एफ के बराबर है, plus one by F two है minus three F by two, F three है वन बाई एफ के बराबर, ठीक है बेटा। चलो बेटा वन बाई एफ जरा किसके बराबर आएगा, one by F minus two by three F plus one by F, यही तो है, one by F plus one by F कितना हुआ, two by F minus two by three F. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सो वन बाई एफ कितना आएगा, वन बाई एफ आपको आएगा, किसके बराबर आएगा वन बाई एफ बेटा, two by F minus two by three F, यही तो है। वन बाई एफ आपको आएगा बेटा, टू कॉमन निकला, one by F minus one by three F. चलो बेटा वन बाई एफ, चलो टू एफ भी बाहर आएगा, one minus one by three, one by F आपको आएगा two by F, three minus one हुआ टू डिवाइडेड बाई थ्री आएगा।
ठीक है बेटा। सो कितना आया बेटा, वन बाई एफ आपको आएगा four by three F. So F कितना आएगा, three F divided by four. ये आपका कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ है। पहले लेंस मेकर फार्मूला यूज करके आपने कॉन्केव लेंस जो बीच में लिक्विड वाला बना उसकी, अ, फोकल लेंथ निकाली, फिर कॉम्बिनेशन की। तो three F by four is the answer. ये रहा बेटा, नीट एंट्रेंस में आया है ये क्वेश्चन, ये है बेटा थ्री एफ बाई फोर। ठीक है बेटा। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नीट एंट्रेंस में ये भी पूछा गया है। जरा क्या है question, two similar thin equiconvex lens, ये एक इक्विकॉन्वेक्स लेंस है और दूसरा ये है इक्विकॉन्वेक्स लेंस। ठीक है बेटा, ऑफ फोकल लेंथ एफ, ये एफ है, ये एफ है, इन कंटेक्ट, दोनों एक दूसरे के साथ कंटेक्ट में है, बीच में कोई गैप वैप नहीं है, मैंने समझाने के लिए बनाई। ठीक है, इनकी जो कॉम्बिनेशन है, कंबाइंड फोकल लेंथ इनकी एफ वन है, इनकी कंबाइंड फोकल लेंथ एफ वन है। ठीक है बेटा, जरा ये एफ वन किसके बराबर आएगा, बोलोगे सर ये वन बाई एफ वन आएगा, one by F plus one by F, बिल्कुल ये वन बाई एफ वन आपको आएगा टू बाई एफ के बराबर, एफ वन आपको आएगा एफ बाई टू। ये बेटा एफ वन की बात हुई। ठीक, when space between two lenses is filled with glycerine, इन दो के बीच में जो भी जगह है इनको हमने ग्लाइसरीन से, जो भी ये जो बीच में जगह है इसको हमने ग्लाइसरीन से फिलअप किया। जरा ये क्या बन जाएगा, अभी तो मैंने दिखाया, बीच में बन जाएगा कॉन्केव लेंस। आप देखो बेटा बीच में क्या बन जाएगा, देखो बेटा ये फोकल लेंथ एफ, ये फोकल लेंथ एफ, ठीक, बीच में ग्लाइसरीन, ये रहा बेटा आपका ग्लाइसरीन, ब्लू से मैंने बनाया ग्लाइसरीन, ओए ओए ये ग्लाइसरीन भरा हमने, ये बीच में क्या बन जाएगा बेटा, आ, और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है 1.5। हाँ अच्छा अच्छा, इसका क्या था, इसका 1.5, ग्लाइसरीन जो आपने भरा इसका भी 1.5 ही है, इसका भी 1. अब ये जो कॉम्बिनेशन बनी ना, अब कितने लेंसेज की कॉम्बिनेशन है, तीन लेंसेज की combination, lens number 1, lens number 2 और लेंस नंबर 3। हाय हाय, इसकी फोकल लेंथ एफ, इसकी फोकल लेंथ एफ, इसको फोकल लेंथ, आप बोलोगे सर पहले हमें लेंस मेकर फार्मूला से इसकी फोकल लेंथ निकालनी पड़ेगी। मैं आपको बोल रहा हूं बेटा इस वाले क्वेश्चन में आप ट्रिक यूज कर सकते हो, थोड़ा माइंड यूज करो, इसकी भी फोकल लेंथ एफ ही होगी ना। आप बोलोगे सर क्यों, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो सेम है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 अगर 1.5 वाले को एफ, इसका भी 1.5, इसको भी एफ होगी, लेकिन वो अब माइनस एफ होगी क्योंकि कॉन्केव है। जरा आप इस कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ एफ टू है, कैसे निकालोगे बेटा? आप निकालोगे इस तरह, one by F two equal to one by F plus one by minus F plus one by F. ये इसके साथ गया, वन बाई एफ टू आपको आएगा वन बाई एफ के बराबर, एफ टू आपको एफ के बराबर आएगा। So we have got F one, we have got F two. जरा रेशियो आप निकाल सकते हो, F one by F two, अच्छा वन बाई टू के, ये है एफ वन बेटा, ये रहा आपका एफ टू, दोनों को डिवाइड करो वन बाई टू आपको आएगा। हाय हाय, चलो बेटा ये नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी नीट एंट्रेंस बेस्ड क्वेश्चन है बेटा। अब प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ये एक प्लेनो, ये रहा बेटा आपका प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। अच्छा, फिट्स इनटू प्लेनो कॉन्केव, ये एक प्लेनो कॉन्केव लेंस में एग्जैक्ट फिट होता है। उर्र, ये फिट हुआ, एग्जैक्ट इसमें फिट हुआ, इनकी जो पैरेलल सरफेस आपस में पैरेलल है, ठीक है। अच्छा, इनका रिफ-, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू, ठीक है, और रेडियस दोनों की आर के बराबर है। कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ निकालनी है। चलो बेटा ये लेंस नंबर वन आप रखो, ये लेंस नंबर टू। जरा लेंस नंबर वन की फोकल लेंथ एफ वन क्या आएगी? R divided by mu minus one. अरे डबल की होती है two times mu minus one, और इस तरह से डबल अगर होता ये होता R divided by two times mu minus one, lens maker formula से। यहां पे सिर्फ म्यू माइनस वन होगा, और कौन सा म्यू होगा? म्यू वन माइनस वन, ठीक है, और ये पॉजिटिव होगा क्योंकि कॉन्वेक्स है। जरा एफ टू किसके बराबर आएगा? R divided by mu two minus one, ये इसकी फॉर्मूला, लेकिन ये माइनस होगा, क्यों? क्योंकि कॉन्केव है, प्लेनो कॉन्केव। टू क्यों नहीं आया? वो डबल कॉन्वेक्स है, डबल कॉन्केव। अब बेटा इनकी कॉम्बिनेशन बोलो, one by F equal to one by F one plus one by F two, one by F equal to one by F one हुआ R divided by mu one minus one plus one by R two है minus R divided by mu two minus one. So one by F किसके बराबर आएगा? Mu one minus one by R, फिर माइनस आएगा mu two minus one divided by R. One by F आपको आएगा mu one minus one minus mu two plus one whole divided by R. One one के साथ गया, वन बाई एफ बेटा आपको आएगा mu one minus mu two divided by R. So focal length आएगी R divided by mu one minus mu two, R by mu one minus mu two. कहाँ है बेटा? ये रहा पहला option, R by mu one minus mu two. इतना क्लियर हुआ? चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी नीट एंट्रेंस का ही क्वेश्चन है।
होए होए, ये है बेटा एक लेंस, ये वाटर में पहला लेंस। अब देखो ये पहला वाला लेंस है, ये रहा पहला वाला। अच्छा, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है बेटा? 1.6, इसके अंदर ही मैं रखूंगा। अच्छा, बीच में जो है वो लेंस बनेगा कॉन्वेक्स, डबल कॉन्वेक्स। अच्छा, ये क्या बनेगा बेटा? ये प्लेनो कॉनकेव बनेगा, ठीक है, प्लेनो कॉनकेव, वाटर है प्लेनो कॉनकेव। बीच में क्या है बेटा? डबल कॉन्वेक्स, ठीक है। और साइड में क्या है बेटा? साइड में भी आएगा plano concave, plano concave. Refractive index कितना है? 1.6, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है 1.5 है। और रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है बेटा 20 है हर किसी सरफेस की। आपको कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ निकालनी है। अरे ये लेंस नंबर 1 है, ये लेंस नंबर 2 है, ये लेंस नंबर 3 है। चलो बेटा लेंस नंबर 1 क्या है? 1 जो है वो है प्लेनो कॉनकेव, प्लेनो कॉनकेव। जरा प्लेनो कॉनकेव की फोकल लेंथ एफ वन किसके बराबर? R by mu minus one, और वो भी माइनस आएगी, चलो बाद में मैं माइनस लिखूंगा। एफ वन आपको आएगी बेटा, कितना है रेडियस? रेडियस कितना है? 20 है बेटा, डिवाइडेड बाई 1.6 माइनस 1, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो बेटा क्या आएगा एफ वन? आपको आएगा 20 डिवाइडेड बाई 0.6, ये रहा बेटा आपका एफ वन, ये है। चलो अच्छा, तीस दूसरा लेंस जो ये वाला है, राइट वाला, राइट वाला ये वाला लेंस, ये वाला लेंस है ना, ये वाला लेंस, दूसरा वाला, बीच वाला मैंने तीसरा रखा। जो दूसरा वाला लेंस है, दूसरा वा, उसकी फोकल लेंथ भी यही आएगी, एफ टू कितनी आएगी? 20 बाई 0.6, और दोनों ये भी नेगेटिव आएगी, ये भी नेगेटिव। अब बेटा तीसरा है बीच वाला, बीच वाला लेंस क्या आएगा? डबल कॉन्वेक्स। डबल कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ क्या है? R by two times mu minus one. Focal length क्या आएगी? आर है 20 divided by two times 1.5 minus one. Focal length F three आपको आएगी 20 divided by two into zero point five. Focal length F three आपको 20 के बराबर आएगी। We have got F one, we have got F two, we have got F three. अब बेटा कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ आप निकाल सकते हो। वन बाई एफ आपको आएगा one by F one plus one by F two plus one by F three. One by F आपको आएगा, पहला फोकल लेंथ आएगा बेटा one by minus twenty by zero point six plus one by minus twenty by zero point six plus one by F three. जरा एफ थ्री कितना आएगा? 20 के बराबर। चलो बेटा वन बाई एफ कितना आएगा, minus zero point six by twenty, minus zero point six by twenty plus one by twenty, ठीक है। सो वन बाई एफ कितना आएगा बेटा, बीच में ट्वेंटी तो कॉमन निकला, हर किसी को ट्वेंटी कॉमन निकला, ठीक है। ऊपर आएगा minus zero point six, minus zero point six plus one, ठीक है। कितना आएगा बेटा, वन बाई एफ आपको आएगा, अ, minus one point two plus one divided by twenty. One by F आपको आएगा minus zero point two divided by twenty. Two को हंड्रेड के साथ फोकल लेंथ आपको आएगा माइनस हंड्रेड के बराबर। ओए होए माइनस हंड्रेड, ये रहा बेटा आपका माइनस हंड्रेड। नीट एंट्रेंस का लास्ट ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है बेटा, अच्छे से समझाया। चलो बेटा नेक्स्ट टॉपिक है सिल्वरिंग ऑफ लेंस। चलो बेटा अब नेक्स्ट टॉपिक है सिल्वरिंग ऑफ लेंस, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा। अब हम लेंस को क्या करेंगे, सिल्वर करेंगे। अगर लेंस को सिल्वर करेंगे वो क्या बन जाएगा, मिरर बन जाएगा, और उसकी रिफ्रैक्शन कैसे होगी आप देखो। पहले आप बे-, बेटा बेसिक बेसिक चीजें याद जो मैंने ऑलरेडी पढ़ाई है। अगर बेटा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस होगा, क्या होगा, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। जरा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ किसके बराबर है, R divided by mu minus one, ये हम पढ़ते हैं, आपको पता है लेंस मेकर फॉर्मूला में। अगर बेटा डबल कॉन्वेक्स लेंस होगा, डबल कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ किसके बराबर होती है, R by two times mu minus one. अगर प्लेनो कॉन्केव होगा तो माइनस आएगा, डबल कॉन्केव यही फॉर्मूला लेकिन माइनस आएगी, ठीक है बेटा, ये तो बेसिक चीजें हैं। अब बेटा देखो, अब हमें सिल्वर करना है। सो केस नंबर वन में दिखाऊंगा बेटा, case number one plano convex lens को सिल्वर करेंगे। हाँ, plano convex lens, plano convex lens को हम सिल्वर करेंगे। आप बोलेंगे सर प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस की तो दो सरफेसेस है, ये रहा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। चलो ये रहा बेटा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, एक साइड प्लेन और एक साइड कर्व्ड। अच्छा, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को दो सरफेसेस को सिल्वर कर सकते हैं, या तो प्लेन सरफेस को या कर्व्ड सरफेस को, दोनों में से एक सरफेस को। तो इसको दो केसेस फर्दर बनेंगे बेटा। सो केस नंबर वन क्या बनेगा, कर्व्ड सरफेस, जो पिछली वाली सरफेस है इसको हम सिल्वर, कर्व्ड सरफेस सिल्वर, हाँ कर्व्ड सरफेस को हम सिल्वर करेंगे। अगर हमने कर्व्ड सरफेस को सिल्वर किया, कुर्र, कुर्र, जरा ये क्या बन जाएगा, चलो भाई यहाँ पे फिर से डायग्राम बनाऊंगा। ये रही बेटा कर्व्ड सरफेस जिसको हमने सिल्वर किया, ये रही बेटा कर्व्ड सरफेस। इस कर्व्ड सरफेस को हमने सिल्वर किया, क्या सिल्वर? चलो बेटा अब बोलो बेटा रिफ्रैक्शन कैसे होगी। देखो बेटा यहां से लाइट आएगी, ठीक, पहले लेंस के अंदर रिफ्रैक्शन हुई, सो आएगा फोकल लेंथ ऑफ लेंस, ठीक। फिर ये पीछे मिरर बना, कौन सा मिरर बना? Curved mirror. Curved mirror भी इसको रिफ्लेक्ट करेगा, सो फिर कर्व्ड मिरर की फोकल लेंथ, ठीक। उसके बाद फिर से ये लेंस से आएगी, देखो बेटा पहले अंदर जाएगी, ठीक, रिफ्रैक्ट हो गए लेंस में, मिरर रिफ्लेक्ट, फिर वापस आएगी लेंस में से, पहले जाएगी फिर वापस आएगी। सो लेंस दो बारी आ रहा है बेटा, एफ एल और ये आएगा एफ एम। मिरर एक बार आई, मिरर से रिफ्लेक्ट होके एक बार आई, लेंस के अंदर घुसी, लेंस के बाहर वापस आई। सो लेंस दो बार आया और मिरर एक बार आया। अच्छा, और देखो बेटा अब ये तीन, तीन, अ, फोकल लेंथ्स आएंगी। वन बाई एफ आपको आएगी बेटा, one by F one plus one by F two plus one by F three. Lens दो बारी, मिरर एक बारी, और वो भी कौन सा मिरर आएगा बेटा? कर्व्ड मिरर। और कर्व्ड मिरर की फोकल लेंथ आपको पता है आर बाई टू के बराबर। इतना क्लियर? बिल्कुल इतना क्लियर। चलो बेटा one by F, one by F L, one by F L lens, फिर वापस लेंस, फिर मिरर। ये है बेटा, ये तीन चीजें आएगी, ठीक है बेटा। तो सॉल्व कर सकते हो वन बाई एफ, अच्छा one by focal length of lens किसके बराबर? R by mu minus one plus one by R by mu minus one plus one by R by two, ठीक है बेटा, ठीक है। फिर आप सॉल्व करो बेटा, आप देखो ऊपर ये चढ़ाओ, आपको फोकल लेंथ जो है वो आपको आएगा R divided by two times mu. ये आपका फाइनल आंसर है, ये आपका फाइनल। सो अगर हमने plano convex lens, plano convex lens को कर्व्ड सरफेस पे सिल-, सिल्वर किया, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को कर्व्ड सरफेस पे सिल्वर किया, उसकी focal length R by two mu बनती है। अब दूसरा केस आएगा बेटा, कौन सी सरफेस हम सिल्वर कर सकते हैं? प्लेन सरफेस सिल्वर, हाँ प्लेन सरफेस को सिल्वर कर सकते हैं, plane surface silvered, plane surface silvered, plane surface silvered. देखो बेटा ये है बेटा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। अब इसकी प्लेन सरफेस को हम पीछे से सिल्वर कर सकते हैं, ठीक है बेटा। देखो आते टाइम लेंस के अंदर रिफ्रैक्शन बन जाएगा एफ एल, अच्छा फिर मिरर इसको रिफ्लेक्ट बैक करेगा एफ एम, और लेकिन इस बार मिरर की जो फोकल लेंथ है इन्फिनिटी है, क्योंकि ये प्लेन मिरर है। इससे पहले वाले केस में बना कर्व्ड मिरर, ये तो कर्व्ड मिरर बना था ना, इसीलिए आर बाई टू आया, लेकिन ये प्लेन मिरर है जिसका इन्फिनिटी, और वापस लेंस में आएगा एफ एल, ठीक है। सो क्या आएगा बेटा, One by F equal to one by F L plus one by F L plus one by F M. ठीक है बेटा, तो सॉल्व करो बेटा, आपको फोकल लेंथ जो है, फोकल लेंथ एफ वो आएगा R divided by two times mu minus one. ये आपको बेटा आपको फाइनल आंसर आएगा। सो अब हमें दो चीजें निकली बेटा, अगर हमने प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस के कर्व्ड सरफेस को सिल्वर किया R by two mu, plane surface को सिल्वर किया R by two times mu minus one, ये हुआ बेटा एक मसला। अब है बेटा आप डबल कॉन्वेक्स लेंस को सिल्वर करेंगे, double convex lens, double convex lens को हमने सिल्वर किया, इसमें तो दो सरफेसेस का कॉन्सेप्ट नहीं है क्योंकि इसमें दोनों कर्व्ड सरफेसेस है। ये है बेटा एक ही एक सरफेस को हमने सिल्वर किया, ये रहा बेटा एक सरफेस को हमने सिल्वर किया, ठीक है बेटा, एक सरफेस को। जरा इसकी फोकल लेंथ क्या आएगी, अच्छा पहले आते टाइम क्या आएगा बेटा, लेंस, लेंस आएगा एफ एल, लेंस की focal length R by two times mu minus one, जाते time lens same formula R by two, क्योंकि टू टाइम्स क्यों, क्योंकि ये डबल कॉन्वेक्स है और मिरर रिफ्लेक्ट करेगा R by two, so one by effective focal length आएगी वन बाई लेंस एक बार, फिर दूसरी बार और लेंस क्योंकि लाइट वापस आ रही है, और एक बार मिरर, और लेंस भी कौन है, double convex lens, R by two. जब आप ये सब्स्टिट्यूट करोगे आपको इफेक्टिव फोकल लेंथ आएगी R divided by two times two mu minus one. होय होय, अब बेटा मैं कंक्लूड करूंगा, समराइज देखो क्या आया। प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को सिल्वर करो, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस या बेटा double convex lens. Plano convex को दो फॉर्मूलाज आएगी, कर्व्ड सरफेस को सिल्वर करो, अगर आपने कर्व्ड सरफेस को सिल्वर किया effective focal length R by two mu, ठीक है। अगर आपने प्लेन सरफेस को सिल्वर किया तो फोकल लेंथ है बेटा R by two into mu minus one, ठीक है बेटा। और अगर आपने डबल को सिल्वर किया, डबल को सिल्वर किया, एफ आपको आएगा R divided by two times two mu minus one. ये है बेटा आपके आंसर्स, ठीक है। चलो बेटा, ओए होए, अब प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, ये रहा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, 1.5 है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और रेडियस ऑफ कर्वेचर कितनी है, 10 centimetre. Is silvered on its plane surface, mention करके है प्लेन सरफेस को सिल्वर किया। अगर प्लेन सरफेस को सिल्वर किया जाता है फॉर्मूला ये आती है, जरा फोकल लेंथ किसके बराबर है बेटा, R by two times mu minus one. Focal length आपको आर आएगी 10 divided by two times 1.5 minus one, so focal length आपको आएगी 10 divided by two times 0.5, so 10 by 1 वो आएगी 10 सेंटीमीटर। ये रहा बेटा आपका 10 सेंटीमीटर।
चलो बेटा इतना क्लियर हुआ। चलो नेक्स्ट topic है combination of lens and mirror. देखो बेटा अब बेटा ये topic है combination of lens and mirror. अब देखो बेटा फॉर एग्जांपल आपने फॉर एग्जांपल आपने कोई भी लेंस लिया, डबल कॉन्वेक्स लेंस है, प्लेनो कॉन्वेक्स, कोई भी लेंस हो सकता है, और इनफैक्ट मिरर भी कोई हो सकता है। It can be plane mirror, it can be convex mirror, it can be concave mirror, कुछ भी हो सकता है बेटा। अब देखो फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा, ठीक है, अब बेसिक कॉन्सेप्ट समझो है क्या। आपको पहले ही लेंस में से रिफ्रैक्शन हो जाएगी, लेंस इसकी इमेज बनाएगा, ठीक है, लेंस यहाँ पे इमेज बनाएगा। ये इमेज कैसे निकालोगे? By using lens formula, thin lens formula, one by F equal to one by V minus one by U. ये आपने यूज किया, आपको इमेज की पोजीशन बन गई, ठीक, ये बन गई image number one I one, ठीक है। ये I one जो है इमेज नंबर वन, ये अब एक्ट करेगा object for mirror, so I one image formed by, image formed by, ठीक, lens becomes object for mirror, object for mirror. अब मिरर के लिए ये ऑब्जेक्ट है, अब मिरर से रिफ्लेक्शन हो जाएगी, वो रिफ्लेक्शन प्लेन मिरर हो उसकी रिफ्लेक्शन डिटेल में आपने पढ़ी, कर्व्ड मिरर हो उसकी मिरर फॉर्मूला आपने डिटेल में पढ़ी। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये क्वेश्चंस में आपको अप्लाई करना है पूरा सोच समझ के, ठीक है बेटा। चलो बेटा, चलो ये वाला क्वेश्चन नीट एंट्रेंस में आया है, लास्ट ईयर ही आया, दो साल पहले। आप पहले ये क्वेश्चन अच्छे से समझो बेटा, आप पूरी तरह से ये क्वेश्चन समझना ताकि आपको फिर डिफिकल्टी ना आए क्वेश्चन समझने में। चलो बेटा ये मैं इस तरह से लाइन बनाऊंगा, होए होए, ये बेटा मैंने लाइन बनाई थी, पूरी तरह से समझना, थोड़ा टाइम भी लगे कोई इशू नहीं है। आपने यहाँ पे, यहाँ पे एक कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, ये रहा आपका कॉन्वेक्स लेंस, ये वही से बन के है, ठीक है, ये कॉन्वेक्स लेंस है। Convex a point object is placed at a distance of 60 centimeter from convex lens. यहाँ पे बेटा ऑब्जेक्ट रखा गया, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा गया, कितना दूर रखा गया? At a distance of 60 centimeter, 60 centimeter, 60 centimeter रखा कॉन्वेक्स लेंस से, ठीक है ऑब्जेक्ट, ठीक। और यहाँ पे बेटा एक मिरर है, यहाँ पे बेटा एक मिरर है, ये रहा बेटा एक मिरर, ये रहा बेटा आपका मिरर। और मिरर इस लेंस से कितना दूर? 40 सेंटीमीटर की दूरी पे, 40 सेंटीमीटर की दूरी पे ये मिरर है, ठीक है बेटा। अब क्या हो रहा है बेटा, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ कितनी है? कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ जो है वो है 30 सेंटीमीटर। कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ कितनी है? 30 सेंटीमीटर।
ठीक है बेटा, आपको, अ, position of, uh, principal, uh, at a distance of 40 centimetre, final image, आपको फाइनल इमेज देखनी है, फाइनल इमेज कहां पे बन जाएगी। देखो बेटा, पहले लेंस के थ्रू रिफ्रैक्शन होगी, पहले मैं सिर्फ लेंस डिस्कस करूंगा, है ना, ठीक। चलो बेटा लेंस डिस्कस करो। ये बेटा लेंस, पहले सिर्फ हम लेंस डिस्कस करेंगे। ये रहा बेटा लेंस, ठीक है, ये रहा लेंस। यहां पे ऑब्जेक्ट है, कितना दूर है ऑब्जेक्ट? 60 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट है 60 सेंटीमीटर की दूरी पे, 60 सेंटीमीटर की दूरी पे। फोकल लेंथ कितनी है बेटा? 30 सेंटीमीटर। प्लस है या माइनस है? प्लस है क्योंकि कॉन्वेक्स है बेटा। Formula one by F equal to one by V minus one by U, one by thirty equal to one by V minus one by object distance कितनी है? माइनस सिक्सटी है बेटा, क्योंकि यू आपको पता है साइन कन्वेंशन के हिसाब से माइनस सिक्सटी है। One by thirty equal to one by V plus one by sixty. ये ट्रांसफर यहां जाएगा बेटा, आपको one by thirty minus one by sixty आपको आएगा वन बाई we के बराबर, ठीक है। आपको sixty minus thirty divided by thirty into sixty आपको आएगा वन बाई we के बराबर। वी आपको आएगा thirty into sixty divided by thirty, thirty thirty के साथ गया, वी आपको आया 60 सेंटीमीटर के बराबर। सो इमेज पहली जो लेंस इमेज फॉर्म करेगा, कहां इमेज फॉर्म करेगा? 60 सेंटीमीटर की दूरी पे। आप देखो बेटा इमेज कहां पे फॉर्म होगी, पूरा समझना, ठीक है। फिर आपको ये क्वेश्चन इसको 3 बारी लेना है तो ये थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाएगा आपको समझने में। ए, ये बेटा लाइन है, ये बेटा, ये बेटा लेंस है और यहां पे मिरर है, ठीक है बेटा। मिरर कितना दूर यहां से यहां तक? 40 सेंटीमीटर है ना। यहां पे ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट से रेज ऑफ लाइट निकली। अब इमेज बननी है लेंस से कितनी दूरी पे? 40 नहीं, इमेज बन जाएगी प्लस सिक्सटी, प्लस सिक्सटी राइट साइड से आएगा तो यहां पे इमेज बनती। आप देखो बेटा ये इस तरह से लाइट जाती, 40 प्लस 20 यहां पे इमेज बनती। I one में लिखूंगा, ये इमेज बनेगी बेटा यहां पे, कहां पे? 20 सेंटीमीटर पे, ठीक है बेटा। अब देखो बेटा ये प्लेन मिरर जो है, image formed by lens will act as object for mirror. ये मिरर जो है, मिरर के लिए ये वाली इमेज क्या है? मिरर के लिए ये इमेज जो है इट इज ऑब्जेक्ट, ये इमेज जो है इट इज ऑब्जेक्ट। कितनी दूर है? 20, क्योंकि 40 प्लस 20 60 हुआ। सो प्लेन मिरर जो है, प्लेन मिरर जो वो इमेज आई वन डैश बनाएगा। राइट साइड से 20 ऑब्जेक्ट, ये अब ऑब्जेक्ट है बेटा मिरर के लिए, यहां पे इमेज बन जाएगी 20 सेंटीमीटर पे, ठीक है। अच्छा, ये इमेज बन गई 20 से, अब वहाँ से रेज ऑफ लाइट आएगी बेटा। अब इस इमेज से रेज ऑफ लाइट वो वापस लेंस के थ्रू पास होगी। अच्छा, ये 20 टोटल 40, ये अब 20 सेंटीमीटर की दूरी पे। अब पहली लेंस से रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन हो गई, दूसरी मिरर ने इमेज फॉर्म की। मिरर के लिए ये ऑब्जेक्ट और ये इमेज, ये ऑब्जेक्ट, ये इमेज, ये रहा बेटा, यहाँ से रेज ऑफ लाइट आ रही है, वहीं से रेज ऑफ लाइट। सो अब ये जो लेंस है, ये जो मिरर ने यहाँ पे इमेज फॉर्म की I one dash, I one dash जो इमेज फॉर्म की कितनी डिस्टेंस पे, 20 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे, वो एक्ट करेगा ऑब्जेक्ट, ठीक है। सो ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, किसके लिए ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है अब लेंस के लिए, ठीक है। चलो बेटा अब लेंस को ब-, बोलो ऑब्जेक्ट कहाँ पे है। तीसरी, पहली लेंस से रिफ्रैक्शन, दूसरी मिरर से रिफ्लेक्शन, तीसरी वापस लेंस से रिफ्रैक्शन। चलो बेटा all distances are measured from pole, pole से जब आप यहाँ जाओगे रेज ऑफ लाइट अपोजिट आ रही है, सो यू आप लोगे माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर के बराबर। लेंस आपको पता है, focal length of convex lens आपको पता है बेटा ये पॉजिटिव होती है। कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ क्या है बेटे, फोकल लेंथ है 30 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, ठीक है। इमेज डिस्टेंस we आप निकालो जरा, क्या फॉर्मूला है बेटा, one by F equal to one by V minus one by U. One by F, जरा एफ किसके बराबर है, one by thirty equal to one by V आपको निकालना है minus one by U, U है माइनस ट्वेंटी पे, ठीक है। वन बाई थर्टी आपको आएगा one by V plus one by twenty, ये यहाँ जाएगा आपको one by thirty minus one by twenty आएगा one by V, twenty minus thirty divided by twenty into thirty आपको वन बाई वी के बराबर आएगा। So minus ten divided by five hundred आपको one by V zero zero, V आपको माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर पे आएगा, ठीक है। सो कहाँ पे आएगा बेटा, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर पे आपको इमेज बनेगी, ठीक है, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर पे। ये बेटा यहाँ पे कैलकुलेशन थर्टी इंटू ये सिक्स हंड्रेड हुआ बेटा, माइनस सिक्सटी। सो वी क्या आएगी बेटा, माइनस सिक्सटी। सो वी है बेटा माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर, ठीक है, कैलकुलेशन एरर था थोड़ा बहुत, v equal to minus sixty. तो फाइनल इमेज आप देखो है कहां पे, ये रहा बेटा आपका लेंस, लेंस से माइनस सिक्सटी, माइनस सिक्सटी यहां आएगा क्योंकि यहां पे आई वन था बेटा ऑब्जेक्ट नंबर वन, सो इसी की डायरेक्शन में लेंस से कितना दूर आपको जानना है सिक्सटी सेंटीमीटर, लेकिन फोर्टी पे ही बेटा, फोर्टी पे ही मिरर था, फोर्टी पे ही मिरर था, यहां पे इमेज बन गई। जरा इमेज लेंस से कितनी दूर सिक्सटी, मिरर से कितनी दूर ट्वेंटी सेंटीमीटर, ट्वेंटी सेंटीमीटर मिरर से दूर बन जाएगी, ट्वेंटी सेंटीमीटर फ्रॉम मिरर, सिक्सटी सेंटीमीटर फ्रॉम लेंस। अब देखो कौन सा ऑप्शन है, ट्वेंटी सेंटीमीटर फ्रॉम प्लेन मिरर, ये है बेटा, ये है ट्वेंटी सेंटीमीटर फ्रॉम प्लेन मिरर। थोड़ा बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, तो ये बेटा यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस और मिरर ये भी कंक्लूड हो गया। एक और क्वेश्चन था बेटा, अगर आप इस क्वेश्चन को खुद नजर मारोगे कोई इशू नहीं है, हाँ? यह है, मैं आपको भेजूंगा, आप इसको नजर मारो है क्या, तो भी मैं क्वेश्चन समझाऊंगा। A luminous object is placed at a distance 30 centimeter from convex lens. चलो बेटा यहां पे एक कॉन्वेक्स लेंस है, क्या है बेटा कॉन्वेक्स लेंस, ये रहा आपका कॉन्वेक्स लेंस। यहां पे हमने एक ऑब्जेक्ट रखा, कितना दूर रखा 30 सेंटीमीटर की दूरी पे हमने रखा और इसकी फोकल लेंथ जो है 20 सेंटीमीटर है। On the other side of lens आपको एक कॉन्वेक्स मिरर रखना है, क्या रखना है कॉन्वेक्स मिरर रखना है। ये बोलता है लेंस से कितना दूर हम कॉन्वेक्स मिरर रखेंगे in order to have upright image coincident with it. Upright image होनी चाहिए जो इसे कोइंसिडेंट होनी चाहिए, वो उसके बाद देखेंगे। जो पहले ये जो लेंस है, लेंस में क्या हो जाएगा बेटा रिफ्रैक्शन हो जाएगा। जरा लेंस को रिफ्रैक्शन की फॉर्मूला लगाओ, one by F equal to one by V minus one by U. One by F, F क्या है बेटा ट्वेंटी equal to one by V आपको निकालना है minus one by U. U क्या है बेटा ऑब्जेक्ट, वो माइनस थर्टी के बराबर है। One by twenty equal to one by V plus one by thirty. Transfer करो one by twenty minus one by thirty आपको वन बाई वी के बराबर आएगा, आपको आएगा thirty minus twenty divided by twenty into thirty आपको वन बाई वी के बराबर आएगा। टेन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी इंटू थर्टी आपको वन बाई वी, जीरो जीरो के साथ गया, वी आपको आया सिक्सटी सेंटीमीटर। सो इमेज कहां पे फॉर्म होगी सिक्सटी सेंटीमीटर, कहां से लेंस से। ओए होए, चलो बेटा ये रहा आपका लेंस, ठीक है, ये रहा आपका लेंस। सो लेंस से कितना दूर सिक्सटी सेंटीमीटर, लेंस से कितना दूर सिक्सटी सेंटीमीटर।
यह है बेटा लेंस, लेंस से 60 सेंटीमीटर की दूरी पे आपको इमेज बन जाएगी, लेकिन किसकी इमेज? लेंस की इमेज, सो मैं I one रखूँगा नाम, ठीक है। अगर आपको इमेज कोइंसिडेंट करवानी है, आपने बीच में क्या रखा बेटा? ये रखा है आपने कर्व्ड मिरर रखा है। कर्व्ड मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर जो है वहाँ पे इमेज बननी, वो सेंटर ऑफ इमेज, और अगर ये वो सेंटर किसका, कर्व्ड मिरर का सेंटर और इमेज एक ही पॉइंट पे आनी चाहिए, ठीक है। फिर हम ये कर सकते हैं, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए। यहाँ पे आप मिरर रखो, मिरर का जो सेंटर है और ये जो इमेज है एक ही पॉइंट पे आना चाहिए। आप बोलो फिर अपराइट इमेज बन जाएगी। यहाँ पे अपराइट ये बोलते हैं ना, so that to form an upright image, ये है बेटा upright image of an object coincident. ये कंडीशन अपराइट इमेज तब बन जाएगी, कोइंसिडेंट तब होगी जब दो चीजें मिलेगी, मिरर जो है, मिरर का सेंटर और इमेज नंबर वन I one जब मिल जाएगा। अच्छा, इसका रेडियस कितना है? इसका रेडियस जो है वही से गिवन है बेटा, कितना है रेडियस? 20 सेंटीमीटर, इसका रेडियस है 20, सो यहाँ से यहाँ तक 20, ठीक है। अच्छा, टोटल कितना है? 60, यहाँ से यहाँ तक 20, जरा मिरर कितना दूर आएगा, फिर मिरर आएगा 40 सेंटीमीटर। सो आपको मिरर कितना दूर रखना है? 40 सेंटीमीटर आपको लेंस से रखना है, तब जाके इमेज ये यहाँ पे बेटा करेक्शन थी, एक मिनट बेटा, यहाँ पे मैंने गलती से लिखा था 20, क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन है रेडियस जो है वो 10 ही है, वही से मेंशन है बेटा, रेडियस जो है वो 10 है, ठीक है। रेडियस कितनी है बेटा? 10, ये है रेडियस 10, ये रही रेडियस 10। टोटल इमेज कहाँ पे फॉर्म होती थी? 60 पे, 60 में से 10 आप काटो, वहाँ पे 50 बचा, क्या बचा? 50 बचा, ठीक है बेटा 50, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक 60, ठीक है। रेडियस मैंने गलती से 20 लिखा था, मेंशन है क्वेश्चन में 10, ठीक है। 60 को अगर 10 काटेंगे 50, सो इन दो के बीच में डिस्टेंस होनी चाहिए 50 सेंटीमीटर, ठीक है बेटा। तो ये रहा आपका 50 सेंटीमीटर, ठीक है, ये रहा बेटा 50 सेंटीमीटर। सो इसी के साथ बेटा हमारा रिफ्रैक्शन जो है ये कंक्लूड हुआ। अब हम आएँगे बेटा Prism पे, जो लास्ट topic है Ray Optics का, ठीक है। अब हम Prism डिस्कस करेंगे। तो बेटा चलो अब हम स्टार्ट करेंगे बेटा Prism। क्या स्टार्ट करेंगे? Prism स्टार्ट करेंगे, ठीक है बेटा, हम स्टार्ट करेंगे Prism। हमने यहाँ तक पूरा रिफ्रैक्शन समझा, लास्ट में जो इंपॉर्टेंट topic था that was refraction, और उसके बाद रिफ्लेक्शन भी होता था, combination of lens and mirror. तो अब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट topic जो है बेटा यहाँ पे वह Prism, और लास्ट topic इसके बाद ये Ray Optics जो है वो कंक्लूड हो जाएगा। चलो बेटा हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे Prism, ठीक है बेटा, Prism। अब बेटा समझो क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें आपको समझनी है। चलो बेटा ये बेटा मैंने Prism बनाया, ये है बेटा Prism, ठीक है बेटा।
ये बेटा मैंने नॉर्मल डाला, ये नॉर्मल है, येलो से मैंने बनाया, सरफेस नंबर वन पे नॉर्मल है। ये ब्लू बेटा इंसिडेंट लाइट आई, ये इंसिडेंट लाइट है बेटा, ठीक। ये वाला एंगल जो है, इस वाले एंगल को हम बोलेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंट, जो कि आई से रिप्रेजेंट किया जाएगा। What is I? Angle of incidence. तो अंदर से क्या होगा बेटा, अंदर से रे ऑफ लाइट जो है इस तरह से रिफ्रैक्ट हो जाएगी, इस तरह से रिफ्रैक्ट हो जाएगी, ओए ओए, ये बेटा रिफ्रैक्ट हो जाएगी, ठीक है, ये बेटा रिफ्रैक्ट हुई, ठीक है। तो ये वाला एंगल जो है, अंदर वाला एंगल जो है, ये वाला, ये angle of refraction at surface number one R one है। ये बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस, और ये आर वन जो है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ये सरफेस नंबर वन पे है, ठीक है। अब बेटा अंदर से आप देखो बेटा होगी क्या, यहां से रे ऑफ लाइट ट्रेवल करेगी, ये रिफ्रैक्टेड रे है, और सरफेस नंबर टू जो है, सरफेस नंबर टू जो है, ये इस तरह से नॉर्मल गिरा इस पे, ये बेटा इस पे नॉर्मल इस तरह से गिरा सरफेस नंबर टू पे। आप देखना बेटा अच्छे से समझना, ये are to जो है, ये are to जो है, what is R two? Angle of incidence on surface number two. ये बेटा सरफेस नंबर टू है, इस पे एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो are to है। और फिर होगा क्या बेटा, होगा क्या, रे ऑफ लाइट यहां से इमर्ज हो जाएगी, ठीक है। इस एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है बेटा। ये आपको समझ आई, ये है ए, ये है बी और ये है सी। और इस वाले एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ Prism, जो कि ए से रिप्रेजेंट किया जाता है। इतना क्लियर है? आप देखो बेटा, मुझे तो प्रूफ दिखाने की जरूरत नहीं, वो हम बोर्ड एग्जाम में करते हैं। सो नंबर वन चीज जो आपको याद रखना है बेटा, देखो बेटा ए जो है, what is A? Angle of prism, ये आएगा बेटा R one plus R two के बराबर। ये पहली इक्वेशन है जो आपको याद रखनी है। हाँ, ये है बेटा फर्स्ट। और एक और चीज बेटा, अगर हम इंसिडेंट रे को इस तरह से प्रोड्यूस करेंगे, फिर से मैं दिखाऊंगा बेटा, ये इंसिडेंट रे है ना, इंसिडेंट रे को आप इस तरह से प्रोड्यूस करो, ठीक है बेटा, इस तरह से प्रोड्यूस करो, इस तरह से प्रोड्यूस की। इमरजेंट रे को भी प्रोड्यूस करो बैकवर्ड, देखो बेटा इंसिडेंट रे को प्रोड्यूस, इमरजेंट रे को भी प्रोड्यूस किया, यहां ये मिल गए, यहां ये मिल गए। इस एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस, ई से रिप्रेजेंट किया जाता है। ई क्या है? एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है बेटा। सो पहली इक्वेशन आपने याद रखी, ए किसके बराबर है? R one plus R two. दूसरी इक्वेशन जो सॉल्व करके आएगी, I plus E equal to A plus delta, ये बेटा दूसरी इक्वेशन आएगी, I plus E equal to A plus delta, ये बेटा आपकी दूसरी इक्वेशन है। आई क्या है? एंगल ऑफ इंसिडेंस, ई क्या है? एंगल ऑफ इमरजेंस, ए है एंगल ऑफ Prism, डेल्टा है एंगल ऑफ डिविएशन। सो ये बेटा दूसरी इक्वेशन आपको मिली। सो ये दो इक्वेशंस बेटा आप याद रखोगे। Number one, angle of prism R one plus R two के बराबर, दूसरी ये एक इक्वेशन है। दूसरी इक्वेशन आ I plus E equal to A plus delta के बराबर। आई किसके बराबर है बेटा? सॉरी, डेल्टा किसके बराबर होगा बेटा? डेल्टा किसके बराबर? I plus E minus A के बराबर। ये है बेटा एंगल ऑफ डिविएशन। ये बेटा एक फॉर्मूला, ये दूसरी फॉर्मूला। अब आप देखना बेटा पूरी तरह से समझो, ए तो कांस्टेंट है एंगल ऑफ Prism, आई क्या है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ई है एंगल ऑफ इमरजेंस, जो खुद एंगल ऑफ इंसिडेंस पे डिपेंड करता है। सो आपको यहां पे आएगा एंगल ऑफ डिविएशन जो है ये डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड करता है? Depends on, depends on angle of incidence I पे डिपेंड करता है। अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को चेंज करेंगे एंगल ऑफ डिविएशन भी चेंज होगा। तो ग्राफ कुछ ऐसा आएगा, अगर हम ग्राफ प्लॉट करेंगे बेटा, एक साइड से प्लॉट करेंगे angle of deviation, angle of deviation delta plot करेंगे, दूसरे साइड से एंगल ऑफ इंसिडेंस प्लॉट करेंगे, ठीक, ये इस तरह से ग्राफ आएगा कुछ, ये बेटा इस तरह से ग्राफ आएगा। सो एंगल ऑफ इंसिडेंस के बढ़ने से, एंगल ऑफ इंसिडेंस के बढ़ने, ए, आप देखो बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ता है पहले, लेकिन एंगल ऑफ डिविएशन जो है वो कम हो रहा है। और पर्टिकुलर एंगल ऑफ इंसिडेंस पे ये है बेटा पर्टिकुलर एंगल ऑफ इंसिडेंस, यहां पे एंगल ऑफ डिविएशन जो है वो मिनिमम बन रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर आप एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ाओगे एंगल ऑफ डिविएशन बढ़ेगा, पहले कम हुआ फिर बढ़ गया, पहले कम हुआ फिर बढ़ गया। सो पहले क्या होता है और बाहर बाद में क्या होता है। सो विद इंक्रीज इन, ठीक है, with increase in angle of incidence, angle of deviation first decreases, decrease हुआ, then becomes minimum, After that it increases, उसके बाद इंक्रीज, पहले कम हुआ, मिनिमम बन गए। हाँ, जब ये मिनिमम बन गया उसका नाम हमने रखा है angle of minimum deviation. तो डेल्टा जब मिनिमम बन जाएगा उसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन, ये हम बोलेंगे बेटा इसको, ठीक है। सो मिनिमम डिविएशन के टाइम क्या क्या होता है बेटा, ये भी आपको याद रखना है। मिनिमम डिविएशन के टाइम, मिनिमम डिविएशन के टाइम जब एंगल ऑफ डिविएशन मिनिमम बन जाएगा, आप देखना बेटा होगा क्या। मिनिमम डिविएशन के टाइम आप देखो बेटा, ये, ये, ये रहा बेटा, ये इंसिडेंट रे है, ये है आई, ये बेटा रिफ्रैक्टेड रे जो है पैरेलल टू बेस बन गई, फिर वापस रे ऑफ लाइट निकली। ये है ई, अंदर है आर वन, यहाँ है are to. ये जो रिफ्रैक्टेड रे है बेटा, ये जो रिफ्रैक्टेड रे है ये बेस के पैरेलल बनती है। Refracted ray becomes parallel to base. So मैं बोलूँगा बेटा रिफ्रैक्टेड रे मिनिमम डिविएशन के टाइम क्या होता है, मिनिमम डिविएशन के टाइम होता क्या है, क्या होता है बेटा, refracted ray, refracted ray becomes parallel, becomes parallel to base of prism, base of prism, base of prism के पैरेलल बन गई नंबर वन। उस वजह से आर वन जो है वो are to के बराबर बन जाएगा, अंदर वाले दो एंगल इक्वल बन जाएंगे, ये आर वन ये are to ये बराबर बन जाएगा क्योंकि रिफ्रैक्टेड रे पैरेलल, और बाहर के दो एंगल भी इक्वल बन जाएंगे, आर वन are to के बराबर, दोनों हम आर के बराबर रखेंगे, ठीक है बेटा। और यहां पे एक और चीज निकलेगी वो मैं अभी दिखाऊंगा, और आई जो है वो ई के बराबर बन जाएगा। आई किसके बराबर बन जाएगा, ई के बराबर। अंदर के दो एंगल्स इक्वल, बाहर के दो एंगल्स भी इक्वल, इतना ठीक है। अच्छा, ए किसके बराबर आया था बेटा, R one plus R two, A आएगा आपको टू are के बराबर, आर आपको आएगा ए बाई टू, लेकिन कब, मिनिमम डिविएशन के टाइम। आई ई के बराबर बन गया। अच्छा, आई प्लस ई किसके बराबर था, ए प्लस डेल्टा के बराबर। डेल्टा क्या है बेटा, मिनिमम बन गया। आई, आई, आई ही रखेंगे, ई के बराबर भी आई ही रखेंगे, माइनस ए, ठीक है बेटा, यही करेंगे। और मैंने कुछ नहीं किया, ई के बदले मैंने आई सबस्टिट्यूट किया बेटा, बाकी कुछ नहीं किया। जरा एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन जो है किसके बराबर आएगा, देखो बेटा two I minus A, two I minus A ये आएगा।
ठीक है। अच्छा बेटा, delta minimum plus A divided by two आपको आई आएगा। ये बेटा आई आया, जरा म्यू किसके बराबर आएगा, sine I divided by sine of R, आपको आएगा साइन, जरा आई किसके बराबर बेटा, A plus delta minimum whole divided by two divided by sine of R के बदले ए बाई टू। ये बेटा आपको मिनिमम डिविएशन, ये बेटा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की फॉर्मूला है, ठीक है। सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की फॉर्मूला म्यू किसके बराबर, साइन ऑफ, ठीक है, A plus delta minimum divided by two, ठीक है, और नीचे आएगा sine of A by two. अगर थिन एंगल्ड Prism है, thin angled prism, thin angled prism अगर आपको आएगा, आप बेटा ये साइन थीटा नियरली थीटा के बराबर होता है, सो आपको आएगा बेटा डेल्टा जो है आपको आएगा mu minus one into A के बराबर, ठीक है। ये यही इक्वेशन मैंने मॉडिफाई की, ये वाली कंडीशन यूज की, डेल्टा आएगा mu minus one into A के बराबर। सो ये चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है बेटा। फिर से एक बार मैं समरी कराता हूं। ए किसके बराबर आया, R one plus R two के बराबर, एक इक्वेशन। दूसरी equation I plus E equal to A plus delta के बराबर, ये दो इक्वेशंस आपको आई। और जब मिनिमम डिविएशन होगी, कौन सी डिविएशन, मिनिमम डिविएशन जब होगी, उस time refracted ray, refracted ray जो है वो क्या बनती है, refracted ray becomes parallel to base, parallel to base. उसकी वजह से क्या आया बेटा, आई आपको ई के बराबर आया और आर वन आपको are to के बराबर आया और आर आपको आया ए बाई टू के बराबर, ठीक। और क्या आया, आई आपको आया A plus delta minimum divided by two और म्यू आपको आता है sine I divided by sine of R, I के बदले ये, ए के आर के बदले ये आपका आंसर आएगा। और अगर थिन एंगुलर होगा डेल्टा मिनिमम आपको आएगा mu minus one into A. बेटा ये समरी है Prism की। और एक और चीज बेटा, चलो बेटा ठीक है, ठीक है, इतना क्लियर हुआ, इतना क्लियर हुआ। और एक और चीज, ठीक है, वो मैं आगे दिखाऊंगा क्रिटिकल एंगल कैसे, T I R total internal reflection कैसे होगा, ये वाला क्वेश्चन उसी पे है, ये मैं लास्ट में दिखाऊंगा। चलो बेटा अब क्वेश्चन एक एक करके करते हैं। चलो बेटा ये क्वेश्चन है, अब Prism है बेटा, Prism का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.5, कितना है बेटा 1.5 है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और इसका रिफ्रैक्टिव एंगल जो ए है, एंगल ऑफ Prism है 30 के बराबर। आपको, अ, the deviation of monochromatic light normally on one surface, हाँ आपको डिविएशन निकालना है, एंगल ऑफ डिविएशन निकालना है। लाइट जो है वो पड़ती है नॉर्मली, अब देखो लाइट जो है वो पड़ती है नॉर्मली, ये बेटा आप नजर रखना बेटा, पूरी तरह से नजर रखना। देखो बेटा ये मैं नॉर्मल बना रहा हूं ब्लू से, चलो यहां से एक और नॉर्मल। अब बेटा नजर रखना क्या होता है, लाइट जो है वो नॉर्मली एक सरफेस, ये है ए, ये है बी और ये है सी। लाइट जो है एक सरफेस ए बी जो है इस पे नॉर्मली पड़ेगी। नॉर्मली मीन्स ऐसे आई नॉर्मली पड़ी, इस तरह से नॉर्मली पड़ी। जब लाइट इस तरह से नॉर्मली पड़ी बेटा, एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो के बराबर होगा। अरे लाइट नॉर्मली पड़ी ना, लाइट जो है वो parallel to I normal, so angle of incidence zero. और लाइट जो है जब angle of incidence zero, angle of refraction भी जीरो होगा, there will be no refraction. Light जो है सीधी की सीधी निकलेगी, ठीक है बेटा, सीधी की सीधी निकलेगी। आया angle of refraction R one जो है वो भी जीरो होगा। यहां पे angle incidence zero, angle of refraction भी जीरो यहां पे, ठीक है बेटा, ठीक है। इतना क्लियर है बेटा? चलो आपको समझ आया बेटा। आई जो है इस वाले केस में आई जो है जीरो के बराबर, आर वन जो है जीरो के बराबर, ठीक है। अच्छा ए किसके बराबर था बेटा? R one plus R two के बराबर, अभी तो मैंने दिखाया। आप बोलोगे सर बिल्कुल। अच्छा ए किसके बराबर आया बेटा? R one zero, R two R two के बराबर है, are to यहां पे है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। अच्छा ए कितना है? थर्टी, सो are to आपको थर्टी के बराबर आएगा, ठीक है, ये हुआ। अच्छा उसके बाद एंगल ऑफ डिविएशन की फॉर्मूला क्या? अच्छा एंगल ऑफ डिविएशन की फॉर्मूला आई प्लस ई किसके बराबर होता है? ए प्लस डेल्टा के बराबर। What is I बेटा? एंगल ऑफ इंसिडेंस, वो क्या है? जीरो है। अच्छा ई क्या है? Angle of emergence, plus E आएगा। अच्छा ए कितना है बेटा? Thirty, plus what is delta? Delta तो डेल्टा यही तो हमें निकालना है। सो एंगल ऑफ डिविएशन आपको आएगा ई माइनस थर्टी के बराबर। ये रहा बेटा एंगल ऑफ डिविएशन। अब आपको सिर्फ ई निकालना है। What is E? Angle of emergence. Angle of emergence कहां पे होता है बेटा? यहां पे होता है, ठीक। ये था बेटा, अगर आपको याद है, ये था आर टू, बाहर वाला होता है ई। अच्छा ये सरफेस एसी है, सरफेस एसी पे स्नेल्स लॉ लगाओ। अच्छा अच्छा sir, Snell's law, surface AC, अगर आप सरफेस एसी पे लगाओगे Snell's law, mu one sine theta one equal to mu two sine theta two, आपको खुद आंसर आएगा। अच्छा बेटा, अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और अंदर का एंगल, अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5, अंदर का एंगल आर टू। आप बोलोगे सर अच्छा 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 1.5 साइन ऑफ आर टू, आपको बेटा आएगा म्यू वन तो वन है बाहर और बाहर का एंगल ई है, वन साइन ऑफ ई के बराबर।
Are to भी तो निकाला आपने, are to कितना आया 30 के बराबर, आपको आएगा 1.5 sine of 30 equal to sine of E के बराबर। 1.5 sine 30 one by two equal to sine of E, ठीक है, आपको 0.75 आपको आएगा साइन ई के बराबर। ये आपको आया बेटा। अच्छा ये लिखा है बेटा साइन ऑफ 48 होता है 0.75, सो आपको बेटा अगर आप करोगे बेटा, अगर आप करोगे आप यहां से लिख सकते हो साइन ऑफ कितना है बेटा 48.36, 48 डिग्री 36 मिनट्स, मैंने 0.75 के बदले लिखा, यहां से आप लिखोगे sine of E, sine sine गया, एंगल ऑफ इमरजेंस ई का वैल्यू आपको 48.36 आया, आया एंगल ऑफ इमरजेंस, ये आप यहां पे सबस्टिट्यूट करो, सो डेल्टा आपको आएगा 48.36, हाँ माइनस 30, कितना हुआ बेटा डेल्टा 18 डिग्री 36 मिनट्स। ये है बेटा 18 डिग्री 36 मिनट्स, ये है बेटा 18 डिग्री 36 मिनट्स। इतना ठीक है बेटा। चलो चलो बेटा आगे। When light rays are incident on prism at an angle of 45 degree, when light rays are incident on prism at an angle of 45, light rays को हमने इंसिडेंट डाला, किस एंगल पे हमने डाला इसको, किस एंगल पे डाला, वो एंगल जो है वो 45 डिग्री पे हमने इसको इंसिडेंट किया, ठीक है। Minimum deviation is obtained, minimum deviation condition निकली। आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है रूट टू के बराबर है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट टू के बराबर है बेटा, रूट टू के। आपको एंगल ऑफ Prism यानी कि ए निकालना है, ए निकालना है। अच्छा बेटा जल्दी बोलो मिनिमम डीविएशन की फॉर्मूला क्या है। अच्छा म्यू किसके बराबर होता है, sine of I, actual formula यही तो है, sine of I divided by sine of R, ये बेटा एक्चुअल फॉर्मूला है। हाँ ये आई है और यहां आर है, आर वन के बराबर, आर वन आएगा बेटा, क्योंकि मैंने पहली सरफेस, सरफेस नंबर वन को स्नेलेन्स लॉ यूज किया। अच्छा म्यू किसके बराबर बेटा, रूट टू के बराबर, साइन ऑफ 45 यही तो है, divided by sine of R one, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। तो आपको आएगा बेटा sine of R one, sine of R one आपको आएगा साइन 45 होता है बेटा वन बाई रूट टू, यहां का रूट टू नीचे जाएगा इस तरह से root two, so one by two आपको आएगा, ठीक है बेटा।
आपको साइन ऑफ आर वन आपको आएगा one by two, R one आपको आएगा थर्टी डिग्री के बराबर। ये तो आर वन आया। अच्छा, मिनिमम डिविएशन की कंडीशन क्या है? ए होता है ट्वाइस आर, एक्चुअल होता है R one plus R two के बराबर। ए आएगा बेटा, आर वन है थर्टी, अरे आर टू भी है ना थर्टी, क्योंकि मिनिमम डिविएशन के time R one R two के बराबर बन जाएगा। सो ए आपको सिक्सटी डिग्री के बराबर आएगा। ये रहा आपका सिक्सटी डिग्री। चलो बेटा next question, the angle of minimum deviation for a refractive index जो है वो है 1.5। एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन जो डेल्टा मिनिमम है वो किसके बराबर है? एंगल ऑफ Prism ए के बराबर है, वो एंगल ऑफ Prism ए के बराबर है। द एंगल ऑफ Prism, आपको अब यही एंगल ऑफ Prism निकालना है, यही एंगल ऑफ Prism निकालना। अच्छा, मिनिमम डिविएशन की फॉर्मूला क्या? म्यू किसके बराबर होता है? Sine of I divided by sine of R, यही तो है। लेकिन मिनिमम डिविएशन के टाइम चलो आई तो गिवन नहीं है, आपको ए गिवन है, ए वाली फॉर्मूला यूज करेंगे। म्यू आपको 1.5 आएगा, साइन ऑफ आई होता है A plus delta minimum divided by two, और नीचे आपको आएगा sine of A by two. अरे यही तो है। अब बोलोगे सर बिल्कुल यही है। अच्छा, angle of minimum deviation angle of Prism के बराबर, एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन आपको 1.5 आपको आएगा साइन ऑफ ए और ए हुआ two A divided by two divided by sine of A by two, two two गया, जरा 1.5 क्या आया? साइन ए, नीचे आएगा sine of A by two. अब बोलोगे सर ये कैसे सॉल्व होगा? अरे ट्रिग्नोमेट्री यूज करो, साइन ऑफ टू थीटा किसके बराबर होता है? Twice sine theta cos theta के बराबर। अगर बेटा साइन थीटा होगा वो होगा twice sine theta by two cos theta by two. अब देखो 1.5 आपको आएगा ट्वाइस साइन ए के बदले A by two cos A by two, नीचे आपको आएगा sine of A by two. देखो बेटा साइन ए बाई टू, ओए होए, sine A by two, sine A by two गुजर गया, 1.5 आपको आएगा two cos of A by two, ये नीचे जाएगा 1.5 बाई टू आपको आएगा cos of A by two, ठीक है। 1.5 बाई टू 0.75 आएगा, वो आएगा cos of A by two के बराबर।
ठीक है, ये जाएगा बेटा cos inverse of 0.75 equal to a by 2। अच्छा, cos inverse of 0.75 41 degree, 41 degree आपको आएगा a by 2 के बराबर, तो ये क्रॉस जाएगा बेटा, a आपको आएगा 41 इंटू 2, a आपको आएगा 82 डिग्री के बराबर। होए होए, ये रहा आपका 82 डिग्री, ये है बेटा आंसर। ये वही से गिवन था, cos 41 जो है वो 0.75 के बराबर है। यहां तक अरे क्या हो गया, चलो बेटा अब तो ठीक है, अब ठीक है, ये क्या हो गया, हम्म, शायद। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the refractive index of monochromatic wave, refractive index mu जो है वो अंडर रूट टू के बराबर है and it is refractive angle equal to 60 degree. ठीक है, आपको मिनिमम डिविएशन निकालना है, एंगल ऑफ मिनिमम डी। अरे बिल्कुल इजी फॉर्मूला, म्यू किसके बराबर होता है, sine of A plus delta minimum divided by 2 divided by sine of A by 2। ठीक है, अच्छा म्यू किसके बराबर बेटा, under root of 2 equal to sine of, अच्छा ए किसके बराबर है बेटा, 60 plus delta minimum divided by 2, अच्छा नीचे क्या है बेटा, sine of A by 2 60 by 2, root two आपको आएगा sine of 60 plus delta minimum by 2, नीचे आपको आएगा साइन ऑफ 30, तो क्रॉस जाएगा रूट टू साइन 30 वन बाई टू, आपको आएगा sine of 60 plus delta minimum divided by 2। अच्छा मल्टीप्लाई बाई रूट टू करो बेटा, डिवाइडेड बाई रूट टू, ताकि रैशनलाइजेशन हो लेफ्ट हैंड साइड से। सो आपको one by root two root two two हुआ, टू टू, ये आपको वन बाई रूट टू आपको आएगा बेटा साइन ऑफ हाँ 60 plus delta minimum divided by 2, यही तो है। साइन को क्रॉस करो 45 डिग्री आपको आएगा 60 plus delta minimum divided by 2, ये क्रॉस जाएगा बेटा 90 आपको आएगा 60 प्लस डेल्टा मिनिमम, ये क्रॉस जाएगा 30 आपको आएगा डेल्टा मिनिमम। बहुत इजी है formula base. So angle of minimum deviation आपको 30 के बराबर आया।
चलो बेटा, ratio of angle of minimum deviation of prism in air. अच्छा आपको बे-, देखो बेटा, ये, ये जो Prism है इसको पहले हमने एयर में रखा, अरे एयर में रखा और उसके बाद, और उसके बाद वाटर में रखा, उसके बाद वाटर में रखा। अच्छा एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है, अच्छा ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है विद रेस्पेक्ट टू एयर, हाँ बाहर एयर है, विद रेस्पेक्ट टू एयर कितना है थ्री बाई टू, और वाटर का फोर बाई थ्री है। अच्छा आप यहां पे किस ग-, Prism का निकालो जरा, Prism का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या आएगा, refractive index of glass with respect to water इस बारी आएगा, वो आपको आएगा बेटा। अच्छा ग्लास, ग्लास कितना है थ्री बाई टू, अच्छा वाटर कितना है फोर बाई थ्री, ये ऊपर जाएगा। सो इस बारी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास जो है विद रेस्पेक्ट टू वाटर, यहां पे विद रेस्पेक्ट टू एयर था, यहां पे विद रेस्पेक्ट टू वाटर जो है वो नाइन बाई एट है, ठीक है। फिलहाल मैंने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाली, ठीक है। मुझे एंगल ऑफ मिनिमम डीविएशन का रेशियो निकालना है। अरे एंगल ऑफ मिनिमम डीविएशन की, अ, सॉरी मुझे, हाँ एंगल ऑफ मिनिमम डीविएशन, अरे एंगल ऑफ मिनिमम डीविएशन की जरा सिंपल फार्मूला बोलूं, सिंपल फार्मूला, अरे थिन Prism के लिए एंगल ऑफ मिनिमम डीविएशन की फार्मूला सिंपल है, mu minus one into A, ताकि इससे मुझे रेशियो निकालना है ना, इससे आसानी होगी। जरा एंगल ऑफ मिनिमम डीविएशन जो है, जरा वाटर, चलो एयर में बोलो पहले कितना है। अच्छा एयर में जरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना था एयर में, three by two minus one into A, आपको आएगा वन बाई टू इंटू ए। अच्छा यही मिनिमम डीविएशन बोलो बेटा वाटर में क्या आएगा, वाटर में कितना है refractive index nine by eight minus one into A, आपको आएगा बेटा वन बाई एट इंटू ए। आया आपको, दोनों, दोनों निकले। चलो बेटा अब रेशियो निकालो, रेशियो निकालो, कैसे निकालोगे रेशियो? अच्छा angle of minimum deviation in water, angle of minimum deviation in air, ठीक है, ऊपर आएगा वन बाई एट ए, नीचे आएगा वन बाई टू ए, ए ए के साथ गया टू फोर के साथ, आंसर आपको वन बाई फोर आएगा। ये रहा बेटा आपका वन बाई फोर यहां पे आंसर, ये रहा वन बाई फोर। इतना क्लियर है बेटा? चलो बेटा एक और क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन जरा क्या है question, a parallel beam of monochromatic light ओए होए is incident on one of the surface of equilateral prism. अरे बेटा इक्विलेटरल Prism है, इक्विलेटरल Prism है, तीनों एंगल जो है 60 के बराबर है, ठीक है। चलो बेटा तीनों एंगल 60 के बराबर है। पैरेलल बीम ऑफ लाइट एक पे पड़ी, एंगल ऑफ इंसिडेंट जो है वो है 55 के बराबर। ये है बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंट जो है वो है 55 के बराबर। ये रहा बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस। अरे रे, अरे रे, ठीक है बेटा, सरफेस पे डाली, एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, गिवन है बेटा 55 डिग्री है, एंगल ऑफ इंसिडेंस वही से मेंशन है, ठीक है। द एंगल ऑफ इमरजेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस जो है, एंगल ऑफ इमरजेंस ई जो है जरा किसके बराबर है, 46 डिग्री के बराबर, हाँ 46 डिग्री, 46 डिग्री। आपको एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन निकालना है। एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन, अरे कैसे निकालोगे angle of minimum deviation? I plus E equal to A plus delta minimum, अरे यही तो है। अच्छा आई किसके बराबर है बेटा, आई प्लस आई किसके बराबर है, आई जो है बेटा आप देखो, ठीक है, अरे बेस यहाँ पे तो मिनिमम तो नहीं होता है पहले, चलो डेल्टा ही रखेंगे, ठीक है, ए प्लस डेल्टा, ये तो बेसिक फॉर्मूला है, एंगल ऑफ डिविएशन निकालेंगे पहले। आई कितना है बेटा 55 प्लस, अच्छा ई कितना है बेटा 46, अरे फोर सिक्सटी, फोर्टी सिक्स। अच्छा ए कितना है एंगल ऑफ Prism, वो तो 60 है क्योंकि इक्विलेटरल है, 60 प्लस डेल्टा, ठीक है, 6 और 5 हुए 11, 101 आपको आएगा 60 प्लस डेल्टा, ठीक है, डेल्टा कितना आएगा 41 डिग्री। अरे ये एंगल ऑफ डिविएशन है, ये मिनिमम डिविएशन नहीं है, एंगल ऑफ डिविएशन है। मिनिमम डिविएशन, डिविएशन से कम नाम ही तो है minimum deviation. So angle of minimum deviation जो है वो लेस देन 41 होगा, क्योंकि मिनिमम है बेटा, 41 से कम होगा, लेस देन 41 है, लेस देन 41, ठीक है। चलो बेटा ठीक, <clears throat> चलो बेटा next question. A light ray is incident at angle of 60 degree. एक लाइट को हमने इंसिडेंट किया, एक लाइट को हमने इंसिडेंट किया, किस एंगल पे हमने इंसिडेंट किया? 60 डिग्री पे। हाँ, एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना था बेटा? 60 डिग्री था। ऑन Prism, Prism का एंगल कितना है बेटा? 45 है Prism का angle. When a light ray falls on another surface at 90 degree, the refractive index is mu, the angle of deviation. हाँ? द, पूरी तरह से समझो बेटा, लाइट रे इज इंसिडेंट, इसको क्या हो रहा है यार, ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है बेटा? 60 डिग्री। एंगल ऑफ Prism जो है 45 degree. When the ray falls on another surface, ray इस तरह से निकल गई और दूसरी सरफेस पे फॉल होती है, इस तरह से फॉल होगी बेटा, दूसरी सरफेस पे इस तरह से फॉल होगी, हाँ? दूसरी सरफेस पे इस तरह से फॉल होगी, किस एंगल पे? 90 डिग्री एंगल पे दूसरी सरफेस पे फॉल होगी, ठीक है बेटा। आपको म्यू निकालना है और डेल्टा निकालना है, ठीक है। आप देखो बेटा, ठीक है, जरा आई किसके बराबर है, पूरे जब मैं दू-, दूसरे पेज पे दिखाऊंगा ताकि आपको अच्छे से ये समझ आए। ये बड़ा, ये बड़ा वाला ट्रायंगल मैंने बनाया, ये बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस है, कितना है एंगल ऑफ इंसिडेंस? 60 डिग्री, ठीक है बेटा। रे ऑफ लाइट निकलेगी, रिफ्रैक्ट हो गए दूसरे सरफेस पे, सरफेस के साथ 90 डिग्री। अगर सरफेस के साथ ये इसका नॉर्मल था बेटा, सरफेस के साथ 90 डिग्री, नॉर्मल के साथ पैरेलल, ठीक है बेटा, नॉर्मल के साथ पैरेलल। सो यहां पे एंगल ऑफ इमर्जेंस जो है जीरो आएगा, क्योंकि लाइट नॉर्मली पड़ी है ना, नॉर्मली जाएगी वापस, इस तरह से पड़ी, नॉर्मली 90 डिग्री पे पड़ी, एंगल ऑफ इंसिडेंस यहां पे जीरो होगा क्योंकि नॉर्मली पड़ी, नॉर्मली जाएगी, एंगल ऑफ इमरजेंस भी जीरो आएगा। और यहां पे जो था बेटा are to, वो भी जीरो आएगा, are to zero, E zero. अच्छा ये एंगल कितना था बेटा, आप नजर रखो, ये एंगल कितना था, 45 डिग्री था, 45 डिग्री। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है और ये ई है। यहां पे था बेटा आर वन और यहां पे are to, वो जीरो के बराबर है। इतना क्लियर है बेटा, अच्छे से समझ आया? चलो बेटा जरा आई किसके बराबर होता है बेटा, ए किसके बराबर होता है, ए होता है R one plus R two के बराबर, सिंपल। अच्छा ए कितना है, 45, आर वन आर वन है, are to zero है, सो आर वन जो है आपको 45 आएगा बेटा, ठीक, सिंपल, आर वन फोर्टी। अच्छा जरा म्यू किसके बराबर आएगा, sine I divided by sine of R, simple. अच्छा साइन आई कितना है, 60 divided by sine R one कितना है, 45, सिंपल इक्वेशन सरफेस नंबर 1 पे मैंने लगाई। Sine 60 root three by two, sine forty five one में अंडर रूट ऑफ टू, ठीक है, ये ऊपर जाएगा बेटा, जरा क्या आएगा आपको, म्यू कितना आएगा, root three into root two divided by two, यही तो है बेटा। जरा इसको मल्टीप्लाई रूट टू करो और डिवाइडेड बाई रूट टू करो, कर सकते हो ताकि रैशनलाइजेशन हो। म्यू आपको आएगा बेटा under root of three divided by two, ये आपका आंसर है, under root of three divided by two, ये है बेटा under root of three divided by two mu आपको आया। जब म्यू आया एक ही ऑप्शन है, फिर डेल्टा भी खुद निकलेगा, डेल्टा भी खुद निकलेगा। अच्छा डेल्टा की फॉर्मूला क्या है बेटा, I plus E equal to A plus delta. I है 60, अच्छा E कितना है 0, A कितना है 45 प्लस डेल्टा, ये यहां जाएगा, डेल्टा आपको 15 डिग्री के बराबर आएगा, ठीक है बेटा। सो ये आपका आंसर है ऑप्शन नंबर 4। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बेटा, the angle of minimum deviation of prism, angle of minimum deviation जो है वो 60 डिग्री के बराबर है, एंगल ऑफ Prism जो है वो 60 के बराबर है, ठीक। आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, क्या है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की फॉर्मूला, अच्छा एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन वाली formula, A plus delta minimum divided by two divided by sine of A by two.
Mu is equal to sine of 60, 60 plus delta minimum है 60 डिवाइडेड बाई 2, ठीक है बेटा, ठीक है बेटा, वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर रहा है और कुछ नहीं है। आपको आएगा ऊपर साइन ऑफ 60, नीचे आएगा साइन ऑफ 30, ठीक है बेटा, ऊपर साइन 60 नीचे साइन 30। साइन 60 किसके बराबर, under root three by two, sine 30 one by two, two two के साथ गया 1.732, या अंडर रूट थ्री आप बोल सकते हो। यहाँ पे बेटा थोड़ा सा कैलकुलेशन एरर है और, अ, एंगल ऑफ मिनिमम डिविएशन जो है वो 30 डिग्री है, मैंने गलती से 60 लिखा है। सो यहाँ पे बेटा, यहाँ पे आप करेक्ट करो, यहाँ पे 60 प्लस थर्टी बाई टू आएगा। बहुत आसान था बेटा, कैलकुलेशन एरर हो गया। चलो बेटा आपको आएगा साइन ऑफ 45 आपको ऊपर आएगा, ठीक है, साइन क्योंकि ऊपर क्या है, ऊपर है 90 बाई टू, वो हुआ 45, नीचे आएगा साइन 30। साइन 45 होता है one by root two, sine 30 होता है वन बाई टू, ठीक है। तो आप two by under root two आएगा, वो रूट टू हुआ बेटा, वो रूट टू हुआ, ये हुआ आपका आंसर रैशनलाइजेशन करके। चलो बेटा नेक्स्ट, एंगल ऑफ Prism जो है, एंगल ऑफ Prism जो है, एंगल ऑफ Prism ए जो है वो किसके बराबर है, 30 डिग्री के बराबर। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ Prism कितना है, अंडर रूट ऑफ 2 के बराबर। वो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। One of the surface is silvered, एक सरफेस को क्या करना है बेटा, सिल्वर करना है, एक सरफेस को इस तरह से सिल्वर करना है, एक सरफेस को सिल्वर किया, ठीक है, वो तो मिरर बन गया। At what angle of incidence a ray should be incident, अरे एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालो बेटा, क्या निकालो, एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालो, ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको निकालना है। So that after reflection from it retraces its path, जब लाइट इस पे गिरेगी इसी पाथ के थ्रू वापस आएगी। अरे लाइट, ये याद रखना बेटा, लाइट तब रिट्रेस करेगी पाथ जब ये नॉर्मली पड़ेगी, जब दूसरी सरफेस पे ये नॉर्मली पड़ी नॉर्मली वापस आएगी। ये बेटा कंडीशन है। इसका मतलब है बेटा यहां पे, यहां पे आप नजर रखना बेटा, पूरी तरह से मैं बड़, बड़ी डायग्राम यहां पे बनाऊंगा ताकि आपको समझ आए।
ये है बेटा, ठीक है, ये है बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये है बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस आई, ठीक है बेटा। इसको सरफेस सिल्वर किया हमने, सो लाइट रिट्रेस होगी जब ये नॉर्मली पड़ेगी, बराबर इस तरह से इस पे नॉर्मली पड़ेगी, नॉर्मली वापस आएगी, ठीक है, नॉर्मली पड़ेगी, नॉर्मली वापस आएगी, तब रिट्रेस होगी बेटा पाथ। और एंगल ऑफ Prism कितना है बेटा, 30 डिग्री है एंगल ऑफ Prism. और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, अंडर रूट ऑफ 2। और एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है बेटा, वो नहीं लिखा है, एंगल ऑफ इंसिडेंस हमें निकालना है। इतना क्लियर है बेटा, इतना क्लियर है। देखो बेटा ये 30 है, पूरा, पूरा नजर रखना बेटा, पूरा नजर। ऊपर वाला एंगल 30 है, ये वाला एंगल 90 है क्योंकि नॉर्मली पड़ती है लाइट, इसका मतलब है ये एंगल कितना है, 90 है। अगर बेटा नजर रखो ये 30, ये 90, 120, सम ऑफ एंगल्स ऑफ ऊपर वाला ट्रायंगल ले लो, sum of angles of triangle 180 होता है, इसका मतलब है ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल ये होगा 90, 120, ये हुआ 60, ठीक है। अच्छा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो है बेटा देखो, ये angle of refraction R one कहलाता है, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन ये आर वन कहलाता है। अरे देखो नॉर्मल जो है 90 डिग्री टोटल बनाएगा, ये सरफेस ये नॉर्मल है, नॉर्मल 90 बनाना है, 90 में से 60 इसने खाया, 60 इसने खाया, अब बचा कितना, 30, बचा कितना 30। आर वन जो है 30 के बराबर है। आप याद भी रख सकते हो, अगर सर रिट्रेस पाथ होगी, लाइट रिट्रेस होगी, सो आर वन जो होगा वो एंगल ऑफ Prism के बराबर, एंगल ऑफ Prism 30, ये भी 30 आएगा, ठीक है, ये 30 आएगा। सिंपल याद, ये शॉर्टकट ट्रिक है बेटा, ये ट्रिक है। जितना एंगल ऑफ Prism उतना ही आर वन जब लाइट रिट्रेस करेगी। आया आर वन, आर वन आपको आया, म्यू किसके बराबर बेटा, sine I by sine R one, mu कितना है रूट टू, आपको आएगा sine I divided by sine of 30, ये जाएगा बेटा root two into one by two equal to sine of I, I आपको 45 डिग्री के बराबर आएगा। आप देखो बेटा 45 डिग्री आएगा, ये रहा बेटा आपका 45। चलो बेटा next question, a prism of refractive angle 60 degree, a prism of refracting angle 60 degree, prism जो है, Prism का रिफ्रैक्टिव एंगल कितना है, वो 60 डिग्री के बराबर है, is made with refractive index mu के बराबर है। For a certain wavelength of light the angle of ठीक है बेटा, ये है बेटा, आ, the prism of refractive angle 60 degree, refractive index mu है, the angle of minimum deviation, angle of minimum deviation जो है 30 के बराबर है। एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन 30, आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाला। अरे बड़ा इजी क्वेश्चन है। अच्छा म्यू किसके बराबर है? Sine of A plus delta minimum divided by 2, तो नीचे sine of A by 2। Value substitute करो, आंसर आपको आएगा। म्यू आपको आएगा साइन ऑफ ए कितना है 60 plus 30 divided by 2 divided by sine of 60 divided by 2। Mu is equal to ऊपर आएगा sine 45 divided by sine of 30। Sine 45 हुआ 1 बाई रूट टू, साइन 30 1 बाई टू, आपको आएगा 2 बाई रूट टू। इसको ऊपर multiply root two divided by root two, 1.4 आएगा बेटा। ये रहा आपका 1.4। ठीक है, चलो बेटा next question. Next question, when a ray is incident normally on one of the refracting surface, ray को हमने नॉर्मली डाला, किस पे नॉर्मली डाला? एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस पे, normally on one refracting surface of equilateral prism. ये है बेटा, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, रे, रे को हमने नॉर्मली डाला, ये आई बेटा रे नॉर्मली। अगर रे नॉर्मली आई, जरा बेटा बोलो एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना? जीरो। जब रे नॉर्मली आती है एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो। यहां पे बेटा रे सीधे निकलेगी, सीधे निकलेगी, यहां पे आर वन जो है जीरो के बराबर आएगा। आया आर वन जीरो के बराबर, ठीक है। आपको, अ, अ, डी-, एंगल ऑफ डेविएशन निकालना है, फिर देखना है हो जाएगा क्या। आर वन कितना आया बेटा? इक्विलेटरल Prism है, ये एंगल 60 डिग्री है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू जो है बेटा 1.5 के बराबर है। अगर बेटा ये एंगल 60, आप देखो बेटा, अगर ये एंगल 60, ये एंगल जो है, ये एंगल जो है 90 के बराबर होगा, ये एंगल जो है दूसरा एंगल ये 60 और ये 90, ठीक है बेटा। तो यहां पे एंगल जो है वो 90 होगा। 90 प्लस 60 कितना हुआ बेटा? 150, ये वाला एंगल 30 होगा, ठीक है बेटा, ये वाला एंगल 30। और ये यहां से मैं नॉर्मल डालूंगा, नीचे वाला एंगल जो है ये are to कहलाता है बेटा, are to, are to कहलाता है। Are to आपको 60 आएगा क्योंकि टोटल एंगल 90 होना चाहिए, 90 में से 30 आया, ये बच गया 60। सो are to कितना है? 60। एंगल ऑफ डेविएशन निकाल सकते हो, I plus E equal to A plus delta, angle of incidence 0 plus angle of emergence E, ठीक है। अच्छा ए कितना है बेटा?
60 plus delta. So delta किसके बराबर आएगा? E माइनस सिक्सटी के बराबर। अब E निकालो, एंगल ऑफ इमरजेंस E यहां पे निकालो। सो ये जो सरफेस नंबर टू है, सरफेस नंबर टू को आप यूज करो, सरफेस नंबर टू को यूज करो स्नेल्स लॉ। चलो बेटा सरफेस नंबर टू जो है, सरफेस नंबर टू, जरा इसको क्या आएगा बेटा, अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? 1.5 साइन 1.5 साइन 60, अंदर, अंदर का एंगल 60, बाहर है 1 साइन ऑफ ई। आपको 1.5 बेटा साइन 60 हुआ रूट थ्री बाई टू, आपको आएगा साइन ऑफ ई के बराबर। आपको यहां से ई निकलेगा बेटा, ये ई आप यहां सबस्टिट्यूट करोगे, आपको एंगल ऑफ डेविएशन निकलेगा। ये एक मसला हुआ। सो इस तरह से हमें एंगल ऑफ डेविएशन निकलेगा, ये एक है बेटा, ठीक। और आपको देखना है क्या दूसरी सरफेस पे टी आई आर होगा या नहीं, क्या दूसरी सरफेस पे टी आई आर होगा? टी आई आर के लिए कंडीशन क्या है? Angle of incidence greater than critical angle होना चाहिए। अच्छा कितना है angle of incidence? 60। Angle of incidence है 60 है ना, यही आर टू सिक्सटी। अच्छा क्रिटिकल एंगल कैसे निकालोगे? आपको पता है बेटा sine of critical angle one by mu के बराबर होता है, ठीक है। तो आप क्रिटिकल एंगल निकालो बेटा, अगर आपको angle of incidence greater than critical angle आया तो दूसरी सरफेस पे टी आई आर होगा, वो केस मैं अभी अलग से डिस्कस करूंगा, ठीक है बेटा। तो ये दो क्वेश्चन बराबर बेटा ऐसे ही है जैसे मैंने अभी तक दिखाया, बराबर ऐसे ही क्वेश्चन है, आप ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर सकते हो। अब बेटा दूसरा चीज मुझे दिखाना है, टी आई आर की कंडीशन क्या है, ठीक है बेटा। ये मैं अलग से समझाऊं, मैंने अभी बोला था मैं आपको अलग से ये समझाऊंगा। देखो बेटा ये मैंने एक Prism बनाया, ठीक है बेटा, ये मैंने Prism बनाया। चलो बेटा ये Prism है। आप देखो बेटा यहां से मैंने लाइट डाली, ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। यहां से लाइट रिफ्रैक्ट हुई, ये है बेटा angle of refraction R one, ये दूसरा बेटा नॉर्मल, ये है angle of refraction R two, ठीक है। ये दूसरी सरफेस जो है, दूसरी सरफेस पे light is travelling from denser to rarer medium, so दूसरी सरफेस पे टी आई आर की पॉसिबिलिटी है। जरा सरफेस टू पे कब होगा बेटा टी आई आर? सरफेस टू पे, हाँ सरफेस टू पे, सरफेस टू पे टी आई आर कब होगा? सरफेस टू पे टी आई आर तब होगा जब एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी कि R two greater than critical angle होगा। जब R two greater than critical angle होगा तो सरफेस नंबर टू पे टी आई आर होगी बेटा। चलो बेटा कैसे निकालोगे आप? R two greater than critical angle, चलो साइन लगाओ दूसरे साइड से, आपको sine of R two greater than sine of critical angle आएगा बेटा, यही तो है sine of critical angle one by mu, आपको sine of R two greater than one by mu आएगा।
ठीक है बेटा। सो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी, sine of R two greater than one by mu, ठीक है बेटा, सो दूसरी सरफेस पे क्या होगा, टी आई आर होगा। अब बेटा दूसरा मसला है, इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, इंपॉर्टेंट चीज, वो यही चीज है, कंडीशन फॉर नो इमरजेंस, ये आप लास्ट में याद रखना, नो इमरजेंस कंडीशन। आप देखो बेटा यही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है, लेकिन ये वाला क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, एंगल ऑफ इंसिडेंस 90 पे सॉल्व करना है। सेम क्वेश्चन है बेटा, मैं आपको दिखाऊंगा। ये है बेटा Prism, ये है Prism, ये बेटा इंसिडेंट लाइट आई, आई इंसिडेंट लाइट, इंसिडेंट लाइट आप मानो ये 90 डिग्री पे आ रही है, यानी कि ग्रेजिंग पे, इस तरह से light of light, incident light, यहां से रे ऑफ लाइट जा रही है, यहां पे रे सफर करेगी टी आई आर। आया समझ बेटा? फिर से मैं दिखाऊंगा एक बारी। ये है बेटा, ये रही बेटा इंसिडेंट लाइट, ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई, और आप मानो ये 90 के बराबर है, ठीक है, ये 90 के बराबर है, एंगल ऑफ इंसिडेंस इज 90, यहां पे एंगल ऑफ, uh, रिफ्रैक्शन आर वन, यहां पे दूसरा आर टू, और यहां पे हो रही है टी आई आर, यहां पे हो रही है T I R, T I R यहां पे हो रही है। चलो बेटा ये सरफेस 1, ये सरफेस नंबर 2। चलो बेटा आप बोलो सरफेस नंबर 1, देखो बेटा सरफेस नंबर 1, सरफेस नंबर 1, जरा सरफेस नंबर 1 की कंडीशन क्या है बेटा, mu one sine theta one equal to mu two sine of theta two. बाहर का म्यू वन, वन के बराबर साइन ऑफ बाहर का एंगल 90, अंदर का mu sine of theta two, अंदर का एंगल आर वन, यही तो है बिल्कुल। साइन 90 कितना हुआ, 1 equal to mu sine of R one. Sine of R one आपको कितना आएगा, 1 बाई म्यू के बराबर। सो आर वन आपको आएगा sine inverse of 1 by mu. अरे sine inverse of 1 by mu तो क्रिटिकल एंगल होता है, सो आर वन हम बोल सकते हैं ये क्रिटिकल एंगल है, आर वन ही क्या है, क्रिटिकल एंगल। ये एक कंडीशन, ठीक है। अच्छा ए किसके बराबर बेटा, R one plus R two, पढ़ा पढ़ा है हमने। जरा इसको ट्रांसफर करो, ए माइनस आर वन आपको are to के बराबर आएगा, आर वन के बदले थीटा सी भी लिख सकते हो, ए माइनस थीटा सी आपको are to के बराबर आएगा।
चलो बेटा हो गई सरफेस नंबर वन। चलो बेटा आप मुझे बोलो सरफेस नंबर टू पे कंडीशन क्या है? सरफेस नंबर टू पे एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है? Are to. ये क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए। ये जो सरफेस नंबर टू है, at surface number two angle of incidence जो है कितना है? Angle of incidence R two, it is greater than critical angle. ठीक है बेटा। अच्छा are to किसके बराबर? R two A minus theta C किसके बराबर है? ग्रेटर देन थीटा सी। ये यहां जाएगा, A is greater than twice theta C, A by two is greater than theta C. यह है बेटा कंडीशन। सो थीटा सी जो है बेटा आपको लेस देन आया ए बाई टू के बराबर, ये कंडीशन है। इस कंडीशन पे क्या होगा बेटा? लाइट इमर्ज नहीं होगी। बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, theta C less than A by two. अगर मैं दोनों साइड से साइन लूं आपको आएगा sine of theta C less than A by sine of A by two. Sine मैंने दोनों से, साइन ऑफ क्रिटिकल एंगल कितना होता है? वन बाई म्यू, आपको आएगा one by mu less than sine of A by two. यही तो आया बिल्कुल, बस ये आपकी कंडीशन है। क्या आया बेटा? क्या आया? One by mu is less than, किससे लेस देन है? Sine of A by two से। क्रॉस करो बेटा, आपको आएगा one by sine of A by two is greater than mu. ये बेटा final condition I, mu should be greater than one by sine of A by two. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी, जब एंगल ऑफ इंसिडेंस 90 डिग्री होगा, ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी, लाइट जो है वो इमर्ज नहीं होगी। वन बाई साइन कितना हुआ? कोसीकेंट, तो आपको म्यू जो है वो आएगा greater than cosecant of A by two. बेटा ये कंडीशन आप याद रखना, इसमें डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछता है। जो पहला वाला क्वेश्चन था जो मैंने छोड़ा था बराबर इसी पैटर्न पे है। तो बेटा यहाँ पे मैंने ये ऑप्टिक्स पे जितना भी इंपॉर्टेंट चीज बनता था बेटा मैंने उस पे डिस्कशन सारा के सारा डिस्कशन किया। तो होपफुली जो क्वेश्चन ऑप्टिक्स में आएंगे वो इसी पैटर्न पे आते हैं। ठीक है बेटा, बाकी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से वो आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे से पढ़ते हो उतना काफी है। बाकी चीजें जो थी वो डिलीट हुई है बेटा, रेनबो था, स्कैटरिंग ऑफ लाइट थी, डिस्पर्शन ऑफ लाइट था, वो नए सिलेबस के हिसाब से बेटा वो डिलीटेड topic है। इतना क्लियर है बेटा आजकल के तो इतना ऑप्टिक्स के लिए काफी है। तो अल्लाह हाफिज।